आज हम आपके लिए के आए हैं ब्रह्मास्त्र सेट पेपर नंबर 4। अभी तक जो है 3 ब्रह्मास्त्र सेट पेपर हो चुके हैं। आज जो है हम चौथे नंबर का सेट करवाने वाले हैं। डेली आपकी क्लास लाइव होती है 8 बजे, थोड़ा सा आज लेट हो गया है ना, तो सेटअप नहीं हो पा रहा था, है ना, तो इस वजह से लेट हो गया। डेली आपकी क्लास 8 बजे होती है। एग्रीकल्चर कंप्यूटर प्लस यूपीजीके के कंप्लीट पैटर्न के अकॉर्डिंग आपका क्या कराया जाता है, पूरा सॉल्यूशन कराया जाता है। सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को शेयर कर दीजिए, जुड़ जाइए सभी लोग। ब्रह्मास्त्र UPSSSC AGTA के लिए है ना, ब्रह्मास्त्र सीरीज आपका जो है पार्ट 4 है। जिसने 3 पार्ट नहीं देखे हैं वो पिछली कक्षा को जाके देख सकता है, ठीक है। और कुछ आज खास लेकर आए हैं इंडिपेंडेंस डे के उपलक्ष्य में या स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में कुछ आपके लिए स्पेशल है, ठीक है, कुछ स्पेशल है। जल्दी से सभी लोग आ जाओ, फिर मैं बताता हूँ क्या स्पेशल है। आ जाइए सभी लोग, आज कुछ आपके लिए गिफ्ट है हमारी तरफ से, कुछ स्पेशल है। आ जाइए सभी लोग, इंतजार नहीं हो रहा, जल्दी से कर दें ओपन, गिफ्ट ओपन कर दें आपका। चलिए करते हैं, आपका गिफ्ट ओपन करते हैं, ठीक है, गिफ्ट ओपन करते हैं। आपका गिफ्ट रहा इंडिपेंडेंस डे ऑफर, आप लोगों के लिए लेकर आए हैं Independence Day special offer up to 15% off 14 to 21 August. आपके आज से 21 अगस्त तक आपको जो vision agree academy के जितने भी कोर्सेस हैं ऐप व वेबसाइट पर, ठीक है, उन पर आपको 15% का डिस्काउंट मिलेगा। कितने परसेंट का? 15% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट। स्पेशली 15% या फिर 50% तो ऑलरेडी डिस्काउंट चल रहा है, 50% डिस्काउंट ऑलरेडी चल रहा है, 15% और एक्स्ट्रा में डिस्काउंट मिलेगा आपके लिए। किसका? इंडिपेंडेंस डे स्पेशल ऑफर आप सभी के लिए 15% तक ऑफ। उसके लिए आपको क्या करना होगा, एक कोड लगाना होगा VAA15। 15 अगस्त के उपलक्ष्य में आपको एक कोड लगाना है, कूपन कोड, जिसका जो है नाम है VAA15। VAA15 आप कोड लगाओगे, आपको सभी कोर्सेस पर 15% डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको कोड लगाना है VAA15। ये ऑफर जो है आपका 14 से 21 अगस्त 2024 तक है। यही आपका रक्षाबंधन ऑफर है, यही आपका जो है इंडिपेंडेंस डे ऑफर है। स्पेशल ऑफर आप सभी के लिए, हमारी यूट्यूब फैमिली के लिए। आप सभी देखो, अभी तक हमारा 2500 का सफ़र पूरा हो चुका है, हमारी vision agri academy परिवार में 2500 सदस्य हो चुके हैं और हम चाहेंगे दिल से कि सभी हमारे सदस्य जो है वो कोई ना कोई गवर्नमेंट एग्जाम में सिलेक्ट हो। ठीक है, तो ये स्पेशल ऑफर है आपका VAA 15। इसमें आपकी लाइव क्लासेस में लगा दो, टेस्ट सीरीज में लगा दो, ई बुक में लगा दो, किसी में भी यूज कर लो। VAA 15 डालोगे आपको 15% डिस्काउंट मिल जाएगा। ऑलरेडी 50% डिस्काउंट आपको दिया हुआ है, ठीक है, 15% और एक्स्ट्रा कर दिया, आपको 65% डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, vision agri academy की वेबसाइट व आपके एप्लीकेशन पे जाना है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो आपका स्पेशल ऑफर है इंडिपेंडेंस डे के उपलक्ष्य में। VAA 15 code लिख लेना, भूल मत जाना, VAA 15 code लगाना है, तब हमें 15% डिस्काउंट मिलेगा। ठीक, ब्रह्मास्त्र के बारे में आपको बता ही चुके हैं कि इसमें आपके 60 सेट पेपर मिलने वाले हैं, 40 टॉपिक वाइज रहेंगे और आपके 20 फुल लेंथ रहेंगे। टॉपिक वाइज भी आपके पैटर्न के अकॉर्डिंग रहेंगे। कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं कि 100 क्वेश्चन एक ही टॉपिक से दे दे रहे हैं, AGRICULTURE का दे दे रहे हैं टॉपिक वाइज, ऐसा नहीं करेंगे। यहाँ पर पूरा पैटर्न अपनाया जाएगा। 65 क्वेश्चन आपके कृषि के, 15 क्वेश्चन कंप्यूटर के और 20 क्वेश्चन यूपीजीके के रहेंगे। ठीक, और 20 फुल लेंथ रहेंगे, जिसमें आपके AGRICULTURE का मिक्सअप रहेगा, आपका यूपीजीके का मिक्सअप रहेगा, कंप्यूटर का मिक्सअप रहेगा। ठीक, जैसे कि हमने जो है अभी तक सेट पेपर कितने कर लिए, 3 सेट पेपर हमारे हो चुके हैं। आज है हमारा डे 4। डे 4 ये आपके 60 डे या 60 दिन तक चलने वाले हैं। डे 4 में हमें क्या पढ़ना है, खाद्यान्न, मिलेट फसलें या फसल उत्पादन में उससे संबंधित क्वेश्चन, इनपुट व output device and internet protocol, IP address, Uttar Pradesh की कला व संस्कृति से संबंधित क्वेश्चन आज के सेट पेपर में रहेंगे। आज का कौन सा है, डे 4 है। डे 5 में दलहनी फसलें, फसल उत्पादन से, IT gadget एवं उनका अनुप्रयोग व ईमेल आईडी की को बनाना, ईमेल आईडी का प्रयोग संचालन और उत्तर प्रदेश का परिचय, ये आपका डे 5 में रहने वाला है। ठीक, तो ये आपका ब्रह्मास्त्र सीरीज है, इसकी पीडीएफ आपको एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। vision agri academy application आपको डाउनलोड करना है। ठीक है, और साथ में साथ आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। आगे चलते हैं, अगला है आपका लाइव एंड रिकॉर्डेड क्लास, इस पर भी 15% डिस्काउंट है आपका। आपकी जो ई बुक्स है या टेस्ट सीरीज है इस पर भी 15% डिस्काउंट, और आपके ई बुक है इन पर भी 15% डिस्काउंट। ठीक है, तो इस बार स्पेशल ऑफर इंडिपेंडेंस डे पर हम आपके लिए लेकर आए हैं 15% डिस्काउंट। ठीक है, चलते हैं अपने सेट पेपर की ओर। ठीक है, ये तो हो गया थोड़ा सा प्रमोशन। ठीक, अब चलते हैं अपने सेट पेपर की ओर। प्रैक्टिस सेट नंबर 4, डे 4 है आपका, प्रैक्टिस सेट 4 है, डे 4 प्रैक्टिस सेट 4। Good evening Kirti ji.
चलिए पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है आपका, व्यूसनिंग प्रक्रिया किस फसल से संबंधित है? ऑप्शन ए केला, बनाना, बाजरा, ज्वार, धान। ब्यूसनिंग प्रक्रिया किस फसल से संबंधित है? आंसर कीजिए ए, बी, सी या फिर D. Prabhat, doctor Amit Tiwari, Kirti, answer कीजिए ए, बी, सी या डी। क्या होगा सही उत्तर यहाँ पर? आपका ब्यूसनिंग प्रक्रिया है किस में अपनाई जाती है? तो पहले तो समझ लीजिए ब्यूसनिंग क्या होता है। ब्यूसनिंग नॉर्मली क्रॉस प्लाउइंग है, आड़ी तिरछी जुताई। किसमें की जाती है ये भी मैं बता दे रहा हूं, धान के अंदर की जाती है। डी धान बिल्कुल सही। रविकांत चौहान सी लिख रहे हैं, सी नहीं होगा आंसर, यहाँ पर आंसर होगा डी आपका जो है धान। धान में जो है खड़ी फसल में खरपतवार के नियंत्रण के लिए आड़ी तिरछी जुताई की जाती है, जिसे हम क्या कहते हैं? ब्यूसनिंग कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? ब्यूसनिंग कहते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी धान सही आंसर हो जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन, धान की पानी की आवश्यकता mm में क्या है? 1100 mm, 1250 mm, 1000 mm या 800 mm। धान की पानी की आवश्यकता या वाटर रिक्वायरमेंट क्या है? वाटर रिक्वायरमेंट आप बता दीजिए क्या है धान की। कौशल किशोर धान। सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। इंडिपेंडेंस ऑफर VAA 15 लगाना है, कूपन कोड 15% डिस्काउंट हो जाएगा। इंडिपेंडेंस डे ऑफर आपके लिए। कीर्ति सी आंसर कर रही हैं 1000 mm। और भाई जल्दी से लिखो। इंद्रपाल सिंह 1250 mm, बिल्कुल सही इंद्रपाल जी। यहाँ पर जो धान के लिए पानी की आवश्यकता होती है वह कितनी होती है? 1250 mm होती है। ठीक है, रविकांत चौहान जी 1250 कर रहे हैं। कौशल किशोर ए नहीं होगा, कौशल किशोर 1250 आंसर यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 दिया हुआ है। प्रश्न नंबर 3 है, निम्न में लिखित में से कौन सा चावल का परिवार है? पोएसी, लेग्यूमिनेसी, ग्रेमनी, ए और सी दोनों। ये क्वेश्चन सोच समझ कर करना, ऑप्शन अच्छे से पढ़ लेना, है ना। निम्नलिखित में से कौन सा चावल का परिवार है, कुल है? चावल किस कुल का पौधा है? बताइए आंसर, ए, बी, सी या फिर डी। रेसु देवी श्री, सॉरी श्री श्री बी लिख रही हैं, बी नहीं होगा आंसर श्री जी। प्रभात डी लिख रहे हैं, अमित तिवारी डी लिख रहे हैं, बिल्कुल सही। डी यहां पर सही आंसर हो जाता है क्योंकि पोएसी या ग्रेमनी दोनों परिवार से, या फिर कहें ग्रेमनी कुल को पोएसी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो यहां पर ए और सी दोनों सही आंसर हो जाता है। ठीक, ए और सी दोनों सही आंसर हो जाता है क्योंकि आपका चावल जो है पोएसी या ग्रेमनी कुल में आता है।
ठीक, तो ए और सी दोनों आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन बच्चों, कौन सा चावल केवल पश्चिम अफ्रीका में उगता है? Oryza glaberrima, Oryza sativa, Triticum aestivum, Zea mays. यहाँ पर देखो जिया मेज आपका मक्का का बॉटनिकल नेम है, ठीक, और आपका जो है ट्रिटिकम एस्टिवम जो है आपका गेहूं का है। आरपी सिंह जल्दी से आंसर कीजिए। कुलवीर सिंह डी। इसका आंसर क्या होगा? जो पश्चिम अफ्रीका या फिर कहें वेस्ट अफ्रीका में जो उगाया जाता है वह कौन सा है? पश्चिम अफ्रीका में उगाया जाने वाला धान कौन सा है? ए ए ए सभी एक है। ओराइजा ग्लेबिरिमा बिल्कुल सही, ओराइजा ग्लेबिरिमा पश्चिम अफ्रीका में उगाया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 है, पांचवा प्रश्न है, चावल के पुष्पक्रम को किस नाम से जाना जाता है? पेनिकल, एरो, एक्सिलरी या हेड? आपका जो चावल का पुष्पक्रम होता है उसे किस नाम से जाना जाता है? आशीष कुमार, कुलवीर सिंह, अमित तिवारी, आंसर कीजिए। आरपी सिंह फ्यूचर टीचर, हम ललितपुर उत्तर प्रदेश से लाइव हैं। आरपी सिंह जी पूछ रहे हैं आप कहाँ से लाइव हैं? हम ललितपुर उत्तर प्रदेश से लाइव हैं। रविकांत चौहान ए आंसर कर रहे हैं पेनिकल, जो कि बिल्कुल सही है। चावल का पुष्पक्रम क्या होता है बच्चों? पेनिकल होता है। क्या होता है आपका? पेनिकल होता है, ठीक, पेनिकल। चावल का पुष्पक्रम क्या होता है? पेनिकल होता है। एरो किसका होता है बता दीजिए? एरो आपका गन्ना का होता है। गन्ना का क्या होता है? एरो होता है। गन्ना का क्या होता है बच्चों? एरो होता है। एक्सिलरी किसका होता है? कपास का होता है। किसका होता है बच्चों? कपास का होता है। हेड किसका होता है? सूरजमुखी का होता है। किसका होता है? सूरजमुखी का होता है, ठीक। तो यहाँ पर जो है पेनिकल धान का, एरो गन्ना का, एक्सिलरी कपास का और हेड किसका? सूरजमुखी का क्या होता है? पुष्प। सर AGTA का पेपर कब होगा? अब देखो ये बातें मत किया करो, यहाँ पर क्लास में आप लोग पढ़ने आते हो ना, पढ़ा करो। AGTA का पेपर आपका फरवरी मार्च तक होगा, अभी नहीं होने वाला है ना, तो परेशान मत होइए। आप लोग बस तैयारी पर ध्यान दीजिए कि आपको 100% तैयारी करनी है। यदि आप vision agree academy परिवार से जुड़े हैं ना, तो आप लोगों को कुछ अच्छा करना है, है ना, कुछ मतलब ये कहें सिलेबस अच्छे से पढ़ना है, ठीक। ये फालतू बातें मत किया करोगे। पेपर जब होगा तब होगा, आपको अभी केवल प्रैक्टिस करनी है, अच्छे से पढ़ना है, अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। पेपर जब होगा तब होगा, पेपर अभी टाइम है आपका, अभी जनवरी फरवरी तक कोई एग्जाम नहीं होने वाला है, ठीक। हाँ, फूल गोभी का भी हेड होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 है, चावल में बौनेपन के लिए कौन सा जीन उत्तरदायी है? DG बू जीन, नोरिन 10, RST1, RST2। बताइए आंसर क्या होगा 6 का। चावल में बौनेपन के लिए जीन कौन सा है?
6A Ravikant Chauhan ने लिख दिया है 6A, doctor Amit Tiwari A, Ashish Kumar A लिख रहे हैं, बिल्कुल सही। DG बूजीन जो है आपका चावल में ड्वार्फनेस या फिर कहें आपके बौनेपन के लिए जिम्मेदार होता है, ठीक। नोरेन 10 आपका गेहूं में जो है बौनेपन के लिए जिम्मेदार है, और आपका जो RST1 RST2 है ये भी आपके जो है ये कहें जीन है किसके, गेहूं के हैं, ठीक। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 7 है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य चावल उत्पादन में प्रथम है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, पश्चिम बंगाल। उत्पादन की बात कर रहा है भैया, चावल उत्पादन में पहला स्थान किस राज्य का है? चावल उत्पादन में पहला स्थान किस राज्य का है? आप लोग ऐसे आंसर करते हो, बहुत अच्छा लगता है हमें। बताइए सही आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, पश्चिम बंगाल। 7A, एक ए कैसे हो सकता है उत्तर प्रदेश? चावल उत्पादन में ए नहीं है भैया, डी है। आशीष कुमार जी ने देखो डी लिख दिया है। कौशल किशोर डी लिख रहे हैं। Agriculture study point by Neeraj Singh, West Bengal, बिल्कुल सही। आपका जो चावल का उत्पादन होता है वो सबसे अधिक कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। और आपका जो एक है उत्तर प्रदेश के अंदर क्या है? एरिया, देखें एरिया या फिर कहें क्षेत्र सबसे अधिक कहाँ है? यूपी में है। और उत्पादकता, उत्पादकता कहाँ पर है? उत्पादकता सबसे अधिक कहाँ पर है? आपकी पंजाब के अंदर है। कहाँ पर है बच्चों? पंजाब के अंदर, ठीक। तो यहाँ पर उत्पादन की बात करें तो पश्चिम बंगाल, एरिया की बात करें तो उत्तर प्रदेश, और आपकी उत्पादकता की बात करें तो आपका पंजाब है, ठीक। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से चावल की किस किस्म को भारत में चमत्कारी चावल के रूप में जाना जाता है? मिरेकल राइस इन इंडिया किसको कहा जाता है? मिरेकल राइस इन इंडिया किसे कहा जाता है? जया को, TN1, Taichung native 1, Jagannath, Lunisri. बताइए आंसर। निम्नलिखित में से चावल की किस किस्म को भारत में चमत्कारी चावल के रूप में जाना जाता है? जया, TN1, Jagannath या ल्यूनिश्री। जल्दी से आंसर कीजिए। यूपी टीजीटी प्रिपेयर, देखो ये क्वेश्चन आपके यूपी टीजीटी में भी काम आएंगे। 8A, ए जया, बिल्कुल सही। जया को भारत में चमत्कारी चावल या मिरेकल राइस के रूप में जाना जाता है। किसे बच्चों? जया को। और आपका जो IR 8 है, IR 8 है, IR 8 को आपका विश्व में चमत्कारी चावल या फिर कहें miracle rice in the world जो कहा जाता है वो IR 8 कहा जाता है। और मिरेकल राइस इन इंडिया क्या कहा जाता है? जया को कहा जाता है। टाइचिंग नेटिव 1 जो है पहली वैरायटी थी जो 1960 के दशक में भारत लाई गई थी, है ना। भारत लाई गई थी कौन सी आपकी? टाइचिंग नेटिव 1 1960 के दशक में, ठीक। जगन्नाथ जो है पहली जो है आपकी उत्परिवर्ती किस्म है धान की, और ल्यूनिश्री जो है आपकी लवणता सहिष्णु है, ठीक।
ये आपके जो है डिस्क्रिप्शन हो जाता है। आगे बात करें बच्चों क्वेश्चन नंबर 9 की। प्रश्न नंबर 9 लिखा हुआ है, कौन सा चावल समशीतोष्ण है और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में उगाया जाता है और जापान में भी उगाया जाता है? इंडिका, जापोनिका, जावानिका, ए और सी दोनों। बताइए आंसर। हाँ, 1964 में IR 8 आई थी आपकी, है ना। बताइए आंसर, कौन सा चावल समशीतोष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में उगाया जाता है और जापान में भी उगाया जाता है? इंडिका, जैपोनिका, जावानिका या ए और सी दोनों। बताइए आंसर, ए बी सी या फिर डी। राइट आंसर क्या होगा? अभी अवस्थी बी आंसर कर रहे हैं, जापोनिका, बिल्कुल सही। जापान में उगाया जा रहा है ना, जापोनिका है। और एक ऐसा होता है समशीतोष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय होता है। हमारी कोचिंग ललितपुर उत्तर प्रदेश के अंदर ऑफलाइन ब्रांच है, ठीक है। यदि ललितपुर उत्तर प्रदेश में ज्वाइन करना है आपको ऑफलाइन कोचिंग तो बिल्कुल welcome है आप सभी का, ठीक है। और ऑनलाइन आपके लिए बैचेस चलाए जा रहे हैं, तो ऐप व वेबसाइट पर देखिए आप लोग। आपका एप्लीकेशन है vision agree academy के नाम से और वेबसाइट है vision agree academy के नाम से, उस पर विजिट कीजिए। बी आंसर आ रहा है जापोनिका, बिल्कुल सही। जैपोनिका जो है समशीतोष्ण उपोष्ण कटिबंधीय है। इंडिका, इंडिका कहाँ उगाया जाता है भैया? भारत के अंदर उगाया जाता है और यह कैसा है? उष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय है। कैसा है? उष्ण कटिबंधीय चावल है, ठीक। उष्ण कटिबंधीय चावल कौन सा है आपका? जो है आपका इंडिका। और जावानिका जो है इंडोनेशिया में उगाया जाता है और यह एक जंगली या डलुआ राइस के रूप में, बलुआ राइस या डलुआ राइस के रूप में जाना जाता है, ठीक। सॉरी, बलुआ धान, बलुआ धान के रूप में जाना जाता है जावानिका को, इंडोनेशिया में उगाया जाता है, ठीक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 दिया हुआ है, 10। प्रश्न नंबर 10 है, किस प्रकार का चावल अप्रैल मई में बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर में काटा जाता है? औस राइस शरद ऋतु का, अमन चावल खरीफ ऋतु का, बोरो बसंत में और बलू चावल। बताइए आंसर, कौन सा चावल जो है अप्रैल मई में तो बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर में काटा जाता है? बताइए आंसर, ए बी सी या फिर डी। बता दीजिए आंसर। 10 का क्वेश्चन होगा answer 10 B B B B B B नहीं होगा भैया, अमन नहीं होगा। अमन किस कब उगाया जाता है आपका? खरीफ वाला, मतलब कि अमन की बुआई जो होती है जून जुलाई में होती है। अमन की बुआई कब होती है? जून जुलाई में होती है और ये आपका नवंबर दिसंबर में काटा जाता है, ठीक, नवंबर दिसंबर में काटा जाता है।
नवंबर दिसंबर में काटा जाता है। जून जुलाई में बुआई होती है, नवंबर दिसंबर में काटा जाता है, ठीक। और आपका जो औस राइस है, औस राइस आपका अप्रैल मई में बोया जाता है और आपका सितंबर अक्टूबर में काटा जाता है। तो सही आंसर यहाँ पर औस राइस हो जाता है। बोरो, बोरो किस ऋतु का है? बसंत ऋतु का। मतलब ये कि इसे नवंबर दिसंबर में तो बोया जाता है, जो बोरो राइस है नवंबर दिसंबर में तो बोया जाएगा, है ना, नवंबर टू दिसंबर, नवंबर दिसंबर में तो बोया जाएगा ये, और इसकी कटाई की जाएगी आपकी मार्च अप्रैल में, मार्च अप्रैल में, मार्च अप्रैल में, ठीक, मार्च अप्रैल में इसकी कटाई की जाती है। मार्च अप्रैल में किसकी आपकी जो है बोरो धान की, मार्च अप्रैल में, मार्च अप्रैल बोरो धान की जो है कटाई कब की जाती है? बुआई तो आपकी नवंबर दिसंबर में होती है, कटाई कब होती है? मार्च अप्रैल में होती है, ठीक। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्रश्न नंबर 11 दिया हुआ है, भारत में सर्वाधिक उगाए जाने वाली जौ की प्रजाति है। भारत में सर्वाधिक उगाई जाने वाली जौ की प्रजाति है हॉर्डियम बुलगेयर, हॉर्डियम इरेगुलर, और अगला ऑप्शन है आपका होर्डियम डिस्टिकन, और इनमें से कोई नहीं। Hordeum distichum, sorry C option है यहाँ पर होर्डियम डिस्टिकन, और लास्ट डी है आपका नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। बताइए आंसर। 11A बिल्कुल सही। होर्डियम बुलगेयर जो है भारत में सर्वाधिक उगाया जाता है। जौ की किस्म या एक है जौ का बॉटेनिकल में आपके प्रजाति जो होर्डियम बुलगेयर है वो सबसे ज्यादा आपकी भारत में उगाई है। हाँ, 6 रो बार्ली है, इसमें 6 रो होती हैं। जो आपकी एक कहें जो बाली होती है उसमें 6 पंक्तियां पाई जाती है। किसमें आपका? होर्डियम बुलगेयर में, ठीक। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्रश्न नंबर 12 दिया हुआ है आपका, जौ की छिलका रहित किस्म, डोलमा, हिमानी, हिमानी या फिर उपरोक्त सभी। दो बार हिमानी आ गया ऑप्शन में। जौ की छिलका रहित किस्म कौन सी है? छिलका रहित, बताइए आप लोग। Huskless variety of barley is, आपकी जो जौ की छिलका रहित किस्म वह कौन सी है? ए डोलमा लिख रहे हैं, डोलमा नहीं है, दोनों है हिमानी। यहां पर जो है छिलका रहित वैरायटी जो है डोलमा 12A या ऑल, उपरोक्त सभी। यहाँ पर उपरोक्त हिमानी भी आपकी हस्कलेस वैरायटी है ज्यादातर, लेकिन डोलमा पूछी जाती है, है ना। तो हिमानी और डोलमा दोनों ही आपकी कैसी हस्कलेस है, छिलका रहित है। यहाँ पर उपरोक्त सभी सही आंसर हो जाएगा, डी आंसर, ठीक है। यहाँ पर डोलमा हिमानी दो बार हो गया है, उपरोक्त सभी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक।
अगला क्वेश्चन, मक्का में जड़ें होती हैं सेमिनल जड़ें, क्राउन जड़ें, प्रॉप जड़ें, उपरोक्त सभी। मक्का की जड़ प्रणाली कैसी होती है? मक्का में जड़ें किस प्रकार की होती हैं बताइए। राजकिरण नेमेटोड रेसिस्टेंस 12 का बताइए, सॉरी 13 का आंसर कीजिए। मक्का में जड़ें होती हैं, देखो सेमिनल जड़ें भी होती हैं, क्राउन जड़ें भी होती हैं, प्रॉप जड़ें भी होती हैं। देखो यहाँ पर जैसे ये मक्का है, है ना, ये मक्का है, मक्का का ये क्या है आपका तना है, यहाँ से निकलने वाली जो मुख्य जड़ होगी वो क्या होगी आपकी सेमिनल जड़ होगी। क्या होगी आपकी सेमिनल, ये कौन सी होगी? सेमिनल होगी, ठीक। सॉरी जो आपकी यहां से निकलेंगी वो कौन सी होगी? प्रॉप रूट होंगी, प्रॉप रूट होंगी, ठीक। और जो आपकी नीचे वाली होंगी ये सेमिनल होगी, ठीक, सेमिनल। और जो आपकी यहां से या फिर कहें आधे तने से निकलती है वे क्राउन रूट होती है। कौन सी होती है? क्राउन रूट होते हैं, सॉरी ये आपकी प्रॉप होती है, सॉरी ये प्रॉप होती हैं, प्रॉप रूट ये होती हैं आपकी जो ऊपर से निकलती हैं, ऊपर से साइड से निकलती हैं, ये प्रॉप होती हैं, ये क्राउन ये होती हैं, ठीक। जो मुख्य बिंदु होता है निकलने वाला जड़ों का वो क्राउन होता है, ठीक है। और जो आपका ऊपर वाली होती है वो प्रॉप जड़ें होती हैं, ठीक। तो यहाँ पर आपकी उपरोक्त सभी सही आंसर हो जाता है। आपकी मक्का में तीनों प्रकार की जड़ें पाई जाती हैं, ठीक है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्रश्न नंबर 14 है, मक्का में डाइकोगैमी पाई जाती है, प्रोटोगाइनी, प्रोटोएंड्री, एक लिंगी, उपरोक्त सभी। आपके जो मक्का होती है उसमें डाइकोगैमी किस प्रकार की पाई जाती है? डाइकोगैमी क्या होती है? मादा व नर भागों का परिपक्वता की अवस्था जो होती है वो डाइकोगैमी होती है। और यदि आपकी मादा पार्ट पहले, मतलब कि आपका पिस्टल पहले परिपक्व हो रहा है फिर स्टेमिनेट परिपक्व हो रहा है तो वो प्रोटोगाइनी। प्रोटोएंड्री पहले मेल पार्ट परिपक्व हो रहा है तो वो प्रोटोएंड्री होगा, ठीक है। एक लिंगी मतलब एक केवल आपका जो है मेल पार्ट या फीमेल पार्ट धारण करता है वो एक लिंगी होगा। आंसर कीजिए। कीर्ति बी लिख रही हैं, राहुल सिंघानिया बी लिख रहे हैं, ठीक, बी बी बी, सभी लोग बी आंसर कर रहे हैं। प्रोटोएंड्री बिल्कुल सही। देखो मक्का जो होती है उसमें सबसे पहले परिपक्व क्या होता है? टैसल होते हैं ना, टैसल परिपक्व होते हैं सबसे पहले। टैसल क्या है आपके? नर भाग है। टैसल क्या है बच्चों आपके? नर भाग है, नर भाग। टैसल क्या है बच्चों? नर भाग है। फिर आपका जो है क्या आता है आपका नॉर्मली सिल्क आते हैं, सिल्क आते हैं, सिल्क या फिर कहें भुट्टे में रेशा बनता है जिसे मादा भाग कहते हैं, मादा भाग, ठीक। तो नर भाग जो है पहले बनता है मक्का में, बाद में मादा भाग बनता है, जिस कारण से इसे हम क्या कहते हैं? प्रोटोएंड्री। आपकी जो मक्का में जो डाइकोगैमी का प्रकार पाया जाता है वो क्या होता है आपका? प्रोटोएंड्री होता है, है ना। मेल पार्ट पहले परिपक्व होता है, फीमेल पार्ट बाद में परिपक्व होता है, है ना, टेसल मेल पार्ट। सर 14 के रॉन्ग आंसर बता रहे आप, कैसे बता रहे? जल्दी से आप एक्सप्लेन करो।
अभी अवस्थी जी ये बताइए, प्रोटोएंड्री और प्रोटोगाइनी जानते हो? प्रोटोएंड्री प्रोटोगाइनी, प्रोटोगाइनी का मतलब ये होता है कि यदि पहले मेल पार्ट परिपक्व हो रहा, नर भाग पहले परिपक्व, सॉरी प्रोटोगाइनी का मतलब होता है फीमेल पार्ट या मादा भाग, पहले मादा भाग मतलब परिपक्व हो रहा है तो वो प्रोटोगाइनी, और यदि नर भाग पहले परिपक्व हो रहा है तो वो प्रोटोएंड्री कहलाता है। और आपकी जो मक्का होती है उसमें पहले आपका नर भाग बनता है, क्या निकलता है? नर भाग पहले बनता है, इस कारण इसमें क्या होता है? प्रोटोएंड्री पाई जाती है। गलत नहीं है, ठीक है। ऑप्शन गलत दिया गया, नहीं दिया गया ऑप्शन गलत, ऑप्शन बी यहां पर सही आंसर होगा, ठीक है। प्रोटोएंड्री पाई जाती है, प्रोटोगाइनी नहीं पाई जाती। गाइनी का मतलब फीमेल और ये एंड्री का मतलब सॉरी आपका एंड्रीस एंड्रोमोनोसियस, एंड्रो मतलब कि आपका मतलब क्या होता है आपका नॉर्मली सा मेल पार्ट से होता है एंड्रो का मतलब, ठीक। अगला क्वेश्चन है, गेहूं के किस रोग को किलर बीमारी के नाम से जाना जाता है? काली रोली, पीली रोली, भूरी रोली, अनावर कंडवा रोग। किस रोग को किलर बीमारी के रूप में जाना जाता है गेहूं के अंदर? किस बीमारी को किलर बीमारी जो है किस रोग को कहा जाता है गेहूं में? डी नहीं होगा आंसर। आप अभी जी कंफ्यूज हैं, कंफ्यूजन क्लियर कीजिए, डी आंसर नहीं होगा उसका, ठीक है। बताइए आंसर, गेहूं में किस रोग को किलर बीमारी कहा जाता है? सी भूरी रोली, भूरी रोली को नहीं कहते, काली रोली को आपका किलर डिजीज कहा जाता है गेहूं के अंदर। गेहूं के अंदर किलर डिजीज किसे कहा जाता है? काली रोली। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, 15 ए का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, गेहूं में चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों हेतु खरपतवार नाशी उपयोग में लेते हैं आइसोप्रोट्यूरॉन, सल्फा सल्फ्यूरॉन, 2,4-D मेटासल्फ्यूरॉन। गेहूं में आपका जो खरपतवार नाशी या चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों को नियंत्रित करने के लिए जो खरपतवार नाशी प्रयोग करते हैं वह कौन सा है? आइसोप्रोट्यूरॉन, सल्फासल्फ्यूरॉन, 2,4-D मेटासल्फ्यूरॉन। आंसर कीजिए ए, बी, सी या डी। बिल्कुल सही है शिवानी, यूपी। शिवानी आप यूपी लिखे हैं, बड़ा अच्छा डिजाइन बनाए हैं आप अपने नाम के आगे। सी आंसर कर रहे हैं, डी 2,4D बिल्कुल सही। आपका जो 2,4D है वो आपका क्या है? चौड़ी पत्ती, गेहूं में जो है चौड़ी पत्तियों के खरपतवार नियंत्रण के लिए प्रयोग किया जाता है। किसका आपका जो है ऑप्शन सी यहाँ पर 16 का सही आंसर हो जाता है 2,4D। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर बच्चों।
प्रश्न नंबर 17 है, ढीला कंडुआ रोग है बाह्य बीजोड़, मृदा जनित, अंता बीजोड़, हवा जनित। जो आपका ढीला कंडुआ या लूज स्मट डिजीज, इसे क्या कहते हैं बच्चों? Loose smut, loose smut disease जो है वो आपकी किस प्रकार की डिजीज है? बाह्य बीजोड़ या फिर कहें बाहरी आवरण से होती है, मृदा जनित, अंता बीजोड़, हवा जनित। करनाल वंट को कैंसर डिजीज कहते हैं। हाँ, श्री बी आंसर कर रही हैं, मृदा जनित, लूज स्मट मृदा जनित है। सॉरी, ढीला कंडुआ मृदा जनित नहीं है। आपका जो ढीला कंडुआ है, प्रियोष कुमार यादव, राहुल यादव, राहुल सिंह हानिया जो है 17 सी कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल सही है। यहाँ पर सी होगा आपका, ये डी होगा। अंताबीजोड़ रोग है जो लूज स्मट है, बीज के आंतरिक भाग में होता है, जिस कारण से अंताबीजोड़ कहा जाता है, ढीला कंडुआ है ना, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में मक्का उगाई जाने वाली मक्का कौन सी है? Zea mays indurata, Zea mays everta, Zea mays serotina, Zea mays amylacea. कौन सी मक्का की जो प्रजाति है भारत में सबसे ज्यादा उगाई जाती है? इंटरनल डिजीज, राजकुमार शर्मा, हाँ इंटरनल डिजीज है। आपने 16 वाला देख लिया, बताइए आंसर क्या हुआ यहाँ पर। भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में उगाई जाने वाली मक्का कौन सी है? मक्का की कौन सी प्रजाति सर्वाधिक उगाई जाती है? जिया मेज एवर्टा। सबसे ज्यादा जो भारत में उगाई जाने वाली मक्का है वह कौन सी है बच्चों? Zea mays everta. Option B यहां पर सही आंसर हो जाता है। कौन सी? एवर्टा। एवर्टा, जिया मेज एवर्टा सर्वाधिक उगाई जाती है आपकी भारत के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही होगा, ए नहीं होगा बच्चों, बी होगा। कीर्ति जी बी होगा। प्रभात जो है सही आंसर लिख रहे हैं, यहाँ पर ऑप्शन बी सही आंसर होगा, जिया मेज एवर्टा सर्वाधिक भारत में उगाई जाने वाली जो है किस्म है, ठीक। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर 19 दिया हुआ है, डिब्बाबंदी के लिए मक्का की कौन सी प्रजाति उपयुक्त है? Zea mays indurata, Zea mays saccharata, Zea mays serotina या जिया मेज इमाइलेसिया। आपकी जो डिब्बाबंदी के लिए उपयुक्त किस्म है वह कौन सी है? डिब्बाबंदी के लिए उपयुक्त किस्म कौन सी है आपकी मक्का की? स्वीट कॉर्न है ना, जियामेज सैकेराटा। स्वीट कॉर्न को क्या कहते हैं? जियामेज सैकेराटा। आप लोग जब भी होटल्स में जाते हैं तो पिज्जा बर्गर खाते हैं तो उसमें जो मक्का के दाने होते हैं ना, वो स्वीट कॉर्न होता है, जियामेज सैकेराटा होता है। ऑप्शन बी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। 19 का डी नहीं होगा अभी अवस्थी जी, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जियामेज सैकेराटा। क्या हो जाएगा? जियामेज सैकेराटा। राजकुमार शर्मा सही आंसर कर रहे हैं, अमित तिवारी सही आंसर कर रहे हैं, ऑप्शन बी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन, मक्का की कौन सी प्रजाति में सर्वाधिक मात्रा में स्टार्च होता है? सर्वाधिक मात्रा में स्टार्च किस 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 में होता है मक्का की? आपका Zea mays indurata, Zea mays saccharata, Zea mays serotina, Zea mays amylacea. सर्वाधिक जो आपका स्टार्च पाया जाता है वो किस मक्का में पाया जाता है? मक्का की किस प्रजाति में सर्वाधिक स्टार्च पाया जाता है? बताइए आंसर, ए बी सी या फिर डी। क्या होगा यहाँ पर राइट आंसर? अभी अवस्थी जी आपने तो आंसर ही नहीं लिखा। ए बी सी या फिर डी, जल्दी से लिख दो। राजकुमार शर्मा सी, बिल्कुल सही। जियामेज सेरेटिना को हम क्या कहते हैं आपका, ये कहें सर्वाधिक स्टार्च की मात्रा होती है आपकी जियामेज सेरेटिना। ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है क्वेश्चन नंबर 20 का। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 21, मक्का का नर पुष्पक्रम होता है सिल्क, डीटेसलिंग, टेसलिंग, बी ए व सी दोनों। मक्का का नर पुष्पक्रम को क्या कहते हैं? मक्का के नर पुष्पक्रम या नर जो आपका पुष्प गुच्छ होता है उसे क्या कहा जाता है? 21 का आंसर कीजिए आप लोग सभी। तो उसे भैया सिल्क कहेंगे। सिल्क को भैया मादा भाग होता है, मादा भाग आपका जो है क्या होता है? सिल्क होता है। डीटेसलिंग क्या कहलाता है? नर भाग को हटाना। टेसलिंग क्या होता है? नर भाग होता है। नर पुष्पक्रम को क्या कहते हैं? टेसलिंग कहते हैं। सी सही आंसर हो जाता है। संतोष जी बड़े दिन बाद आए हैं, सी आंसर यहाँ पर सही हो जाता है, है ना। टेसलिंग, डीटेसलिंग जो है आपका जो मादा चरण पूरे होने, मतलब कि ये कहें पॉलिनेशन होने के बाद या फिर कहें प्रजनन के बाद या परागण के बाद हम मेल पार्ट को या फिर कहें टेसल्स को हटा देते हैं, उसे हम डीटेसलिंग कहते हैं। क्लियर? आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, ज्वार से संबंधित असत्य है। यहां पर ज्वार से संबंधित है असत्य, असत्य मतलब गलत कौन सा पार्ट है? उत्पत्ति स्थान अफ्रीका, अन्य नाम कैमल क्रॉप, एग्जॉस्टिव क्रॉप कुंभू, मुख्य कीट एथेरिगोना सोकाटा, ज्वार की तना मक्खी, मुख्य खरपतवार नासी एट्राजीन। इसमें जो है गलत बताना है, कौन सा जो पार्ट है उसे गलत कहते हैं, बताइए। ज्वार को यहां पर कौन सा ऑप्शन गलत है? 22 का सी। देखो मुख्य कीट तो यही होता है आपका, ज्वार की तना मक्खी एथेरिगोना सोकाटा, ये बिल्कुल सही है। 22 का सी नहीं होगा आंसर।
अभी अवस्थी सी नहीं होगा, आशीष जी सी नहीं होगा, सी नहीं होगा, यहाँ से सभी सी लिख रहे हैं, एक दूसरे की नकल कर रहे हैं, नकल मत करो, अपना अपना आंसर दो। B Suraj AG blocks B answer कर रहे हैं जो कि सही है, है ना। आपका जो ज्वार है इसे एग्जॉस्टिव क्रॉप नहीं कहते हैं, है ना, एग्जॉस्टिव क्रॉप नहीं कहा जाता है, ठीक। यहाँ पर जो है कुंभू तो कहते हैं, ठीक, कुंभू भी कहा जाता है, लेकिन कैमल क्रॉप भी कहते हैं, लेकिन एग्जॉस्टिव क्रॉप नहीं है आपकी, तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर है, या फिर कहें गलत उत्तर है, ठीक। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 23 या 23वां प्रश्न लिखा हुआ है कि बाजरा की प्रथम संकर किस्म HB1 जो 1965 में किस संस्थान द्वारा विकसित की गई थी? HB1 बाजरा की संकर किस्म है पहली, किसके द्वारा? कैमल क्रॉप तो है लेकिन आपका जो है एग्जॉस्टिव क्रॉप नहीं कहा जाता उसे, ठीक। किसके द्वारा विकसित की? ICR नई दिल्ली, IARI नई दिल्ली, और अगले ऑप्शन है आपके पंजाब एग्रीकल्चर, ऑप्शन सी है PAU Punjab agriculture university Ludhiana, Ludhiana. और ऑप्शन डी है आपका, ऑप्शन डी है आपका ARS Durgapur, ARS Durgapur, Durgapur. बताइए आंसर क्या होगा? दुर्गापुर। बताइए आंसर क्या होगा? 23 का ए लिख रहे हैं ICR नई दिल्ली। अब भैया ICR apex body है, मुख्य संस्थान है, तो ICR हर काम नहीं करता है, है ना। यहाँ पर आपका जो सही आंसर है, जो मक्का एक है, सॉरी, आपकी जो बाजरा की पहली संकर किस्म थी HB1, वो विकसित की थी पंजाब AGRICULTURE यूनिवर्सिटी लुधियाना ने। PAU Ludhiana या पंजाब AGRICULTURE यूनिवर्सिटी लुधियाना ने विकसित की थी, है ना। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर होगा, है ना। देवेंद्र कुमार जी बोल रहे हैं hello sir, hello Devendra ji. Durgapur, Durgapur नहीं है, यहाँ पर आंसर आपका क्या है? पंजाब AGRICULTURE यूनिवर्सिटी है, PAU है, ठीक। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 दिया हुआ है, किस फसल को फसलों का ड्रोसोफिला के रूप में जाना जाता है? गेहूं, जूट, मक्का, चावल। किसे जो है फसलों का ड्रोसोफिला कहा जाता है? किस फसल को फसलों का ड्रोसोफिला कहा जाता है? बताइए आंसर, ए, बी, सी या फिर डी। क्वेश्चन नंबर 24 है, जल्दी से आंसर कर दीजिए। फसलों का ड्रोसोफिला किसे कहा जाता है?
मेज का रिसर्च सेंटर भी है, हाँ, पंजाब AGRICULTURE यूनिवर्सिटी में आपका जो है लुधियाना में ही आपका मक्का का रिसर्च सेंटर भी पहुंच चुका है। 24 सी कर रहे हैं आंसर, मक्का बिल्कुल सही। मक्का को ड्रोसोफिला के रूप में भी जाना जाता है, ड्रोसोफिला फसल या ड्रोसोफिला क्रॉप के रूप में किसे जाना जाता है? मक्का। ओमपाल सिंह सी, अभि अवस्थी सी, रविकांत चौहान बी कर रहे हैं, बी नहीं होगा रविकांत जी, मक्का होगा। मक्का को ड्रोसोफिला के रूप में जाना जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन, लाइसिन व ट्रिप्टोफैन अमीनो एसिड की कमी मुख्यतः किस फसल में होती है? गेहूं, जूट, मक्का, चावल। लाइसिन व ट्रिप्टोफैन जो अमीनो एसिड हैं उनकी कमी किसमें पाई जाती है? बताइए आंसर क्या होगा यहाँ पर, ए, बी, सी या फिर डी। सेजल जी 24 सी बिल्कुल सही है आपका आंसर। शिवानी सी आंसर कर रही हैं। 25वें का आंसर दीजिए सभी लोग। सर पेपर में लेवल इससे ज़्यादा रहेगा या ऐसा ही? देखो अभी आपको जो क्वेश्चन करा रहे हैं ना, थोड़ा सा मीडियम लेवल है, मध्यम मॉडरेट है, ठीक है। जब हम आगे आपको क्वेश्चन कराएंगे ना, थोड़ा सा सब्र कीजिए आप लोग, जल्दी जल्दी सारी चीज़ें नहीं मिलती हैं, ठीक है। जब हम आगे आपके जो फाइनल टेस्ट कराएंगे, फाइनल सेट पेपर कराएंगे, वहाँ पर लेवल थोड़ा सा हार्ड रहेगा। यहाँ पर थोड़ा लेवल आपका जो है इजी है, लेकिन आगे आपका लेवल जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे आपके जो क्वेश्चन पेपर का लेवल है वो बढ़ता जाएगा, है ना। आपका जो है इजी टू आपका मॉडरेट अभी रखे हुए हैं, अभी आपका आसान से मध्यम रूप का पेपर है, आगे आओगे तो हार्ड लेवल आपको भी प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। तो आप परेशान मत होइए, ठीक है। लाइसिन व ट्रिप्टोफैन अमीनो एसिड की कमी मुख्यतः किसमें होती है? सी मक्का, बिल्कुल सही। मक्का भी जो है बहुत चर्चे में चल रहा है, मक्का मक्का मक्का। 25 का बी नहीं होगा शिवानी जी, सी होगा। मक्के में अमीनो एसिड व ट्रिप्टोफैन की कमी पाई जाती है। राहुल सिंघानिया दे रहे हैं इसके लिए OPQ2 का यूज, हाँ OPQ2 high quality protein maize है ना, हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज जो है डेवलप की गई है इसके लिए, मतलब कि जो लाइसिन व ट्रिप्टोफैन की कमी को पूरा करने के लिए। अगला क्वेश्चन, जौ में प्रोटीन होती है ग्लूटेन, जीन, एल्ब्यूमिनॉइड या फिर कहें ओराइजिन। जौ में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? हाँ, सल ने जो है खोज किया था आपका हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज का। कोई नहीं शिवानी जी, सॉरी सर मत बोला करो, ये अच्छा ही नहीं लगता है ना। आपका गलत हुआ तो गलत हुआ, कोई नहीं, है ना। अगला क्वेश्चन हम अच्छा करेंगे।
ठीक, जौ में कौन सी प्रोटीन होती है बच्चों? आपकी एल्ब्यूमिनॉइड होती है। ऑप्शन सी एल्ब्यूमिनॉइड सही आंसर हो जाता है। ग्लूटेन आपकी गेहूं के अंदर होती है, गेहूं के अंदर कौन सी होती है? ग्लूटेन होती है। जीन आपकी जो है मक्का में होती है, ठीक। और आपका जो ओराइजिनिन होती है वो धान के अंदर होती है। किसके अंदर होती है? धान के अंदर होती है। तो आपके जौ में कौन सी होती है? एल्ब्यूमिनॉइड होती है, ठीक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 है, वह फसल जो कैमल फसल के रूप में जानी जाती है, गेहूं, ज्वार, मक्का, बाजरा, कैमल फसल के रूप में किसे जाना जाता है? बताइए आंसर, ए बी सी या फिर डी। कैमल क्रॉप किसे कहा जाता है? ज्वार को, बिल्कुल सही। सोरघम को कैमल क्रॉप क्यों कहा जाता है? कॉन्सेप्ट बताएंगे क्या? देखो, सोरघम को ज्वार जो है आपके एक है सूखे की स्थिति को भी सहन कर लेती, मतलब अत्यधिक सूखा हो जाए ना तो भी सहन कर लेती। जैसे आपका ऊंट के केस में होता है, कैमल के केस में होता है कि वो आपके जो विपरीत परिस्थिति होती है उसके लिए अपने जो कुबड़ होता है उसमें जो है पानी को भर लेता है, है ना। तो इसी कारण इसे क्या है, कैमल क्रॉप भी कहा जाता है। किसे? आपका ज्वार को। अगला क्वेश्चन, ज्वार के डंठल के आधार पर छिद्र किसके कारण होता है? कॉन्ट्रेरिनिया सोर्घिकोला, चिलोपार्टिलस, एथेरिगोना सोकाटा या कैलोकोरिस एंगुस्टा। कैलोकोरिस एंगुस्टा। जो ज्वार के डंठल के आधार पर या बेस में छिद्र किसके कारण होते हैं? बताइए answer. Chilo Partellus. Sir offline batch में प्रैक्टिस पेपर हुए हैं क्या अभी? हाँ, शुरू हो गए हैं। आपके जो ऑफलाइन बैचेस हैं वहाँ पर ऑलरेडी आपके जो है एक है प्रैक्टिस सेट जो है शुरू हो गए हैं। सूखा सहनशील चलो पर्टे, यहाँ पर आंसर बताइए क्या होगा। आधार को छिद्र करके करने का कारण कौन सा होता है? 28 का सी लिख रहे हैं कुछ लोग, सी नहीं होगा, चिलोपर्टिलस। स्टेम बोरर या तना छेदक, तना छेदक के रूप में जाना जाता है चिलोपर्टिलस को, ठीक है। तो तना छेदक जो है चिलोपर्टिलस यहाँ पर सही आंसर हो जाता है, ऑप्शन बी। ए नहीं होगा, ना सी होगा, ना डी होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। क्लियर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 29 दिया हुआ है, हरित बाली रोग सामान्यतः किस फसल में होता है? गन्ना में, जौ, बाजरा, मक्का। हरित बाली रोग किस में होता है? हरित बाली रोग, हाँ, आधार मतलब बेस पीरियड, आधार मतलब बेस पीरियड, मतलब शुरुआती दौर, है ना। 29 का सी आंसर कर रहे हैं। बाजरा हरित बाली रोग किसके अंदर लगता है बच्चों? बाजरा के अंदर लगता है। बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं आप लोग, बाजरा। हरित बाली रोग किसमें लगता है आपका? बाजरा। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन, बाजरा की बीज दर प्रति हेक्टेयर क्या है? ऑप्शन ए 12 से 15 किलोग्राम पर हेक्टेयर, 4 से 5 किलोग्राम पर हेक्टेयर, या 80 से 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, या 20 से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। बाजरा की बीज दर बताइए कितनी होती है? जल्दी से आंसर कीजिए, बाजरा की बीज दर क्या होगी? ए, बी, सी या फिर डी। 30 का बी आंसर आ रहा है, 4 से 5 केजी, 4 से 5 केजी आंसर आ रहा है। B B B, Scelospora graminicola. यहाँ पर जो है बाजरा की बीज दर कितनी होगी आपकी? 4 से 5 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। ऑप्शन जो 30 का बी है वो सही होगा। 80 से 100 कहाँ से पहुंच गए शिवानी जी? सी नहीं होगा, इतना नहीं होता, बाजरा हल्का सा होता है, है ना। तो यहाँ पर 4 से 5 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बाजरा की बीज दर होती है। ना तो डी है, ना तो ए है, ना तो सी है, ऑप्शन है बी सही है ना। कौन सा ऑप्शन सही है? बी, ऑप्शन बी सही है। ठीक, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, FIRB विधि से गेहूं की बुआई कहां से विकसित की गई है? लुधियाना, पंतनगर, करनाल, कानपुर। FIRB क्या कहलाता है? Furrow irrigated raised bed, furrow irrigated raised bed method जो है कहां से मिला है, बताइए answer. Furrow irrigated raised bed जो मेथड है किसने डेवलप किया है? तो भैया वो आपका पंतनगर जो यूनिवर्सिटी है, गोविंद वल्लभ पंत यूनिवर्सिटी है, उसने डेवलप किया है आपका FIRB विधि। गेहूं में बुआई के लिए अपनाई जाती है, जिसमें फर्रो इरिगेटेड, फर्रो मतलब क्या होता है? कूण। फर्रो मीन्स क्या होता है? कूण। कूण में सिंचाई करेंगे और रिज पर आपका जो है रेज बेड आपका जो है क्या आप करेंगे? बुआई करेंगे। तो यहाँ पर जो है पंतनगर सही आंसर हो जाता है, करनाल नहीं होगा। जो करनाल लिख रहे हैं ना आजमगढ़ वाले, RM Yadav agriculture Azamgarh, C नहीं होगा भैया यहाँ पर आंसर। ठीक है, JLS news, tassel and silking, आप गलत जा रहे हो। 31 बी पंतनगर सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन, मक्का एक लिंगी पौधा है, निम्नलिखित में से कौन मक्का में सिंचाई की क्रांतिक अवस्था है? टेसलिंग, सीडलिंग, सिल्किंग, ए और सी दोनों। बताइए आंसर क्या होगा? टेसलिंग, सीडलिंग, सिल्किंग और ए और सी दोनों। मक्का में सिंचाई की क्रांतिक अवस्थाएं क्या हैं?
32 डी बिल्कुल सही। आपकी जो टेसलिंग व आपकी सिल्किंग अवस्थाएं होती हैं वो क्रांतिक अवस्था होती हैं, किसमें? आपकी मक्का में। तो ऑप्शन डी यहाँ पर ए और सी दोनों सही आंसर हो जाता है, ए और सी दोनों सही आंसर हो जाता है, ऑप्शन डी सही आंसर। यहाँ पर टेसलिंग और सिल्किंग अवस्था होती है वो क्रांतिक अवस्था होती है, किसके लिए? सिंचाई के लिए, ठीक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 है, प्रश्न नंबर 33 है। मक्के में डबल क्रॉस तकनीक का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है भारत में, यूएसए, अमेरिका में, अफ्रीका, ब्राजील। जो डबल क्रॉस तकनीक है उसका प्रयोग कहाँ पर ज़्यादातर किया जाता है? तो भैया उसका प्रयोग आपके भारत में, कहाँ पर? मक्के में डबल क्रॉस तकनीक का सर्वाधिक प्रयोग कहाँ पर किया जाता है बच्चों? भारत के अंदर किया जाता है। कहाँ पर किया जाता है? भारत के अंदर, ठीक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, गुणवत्तापूर्ण प्रोटीन मक्का द्वारा विकसित किया गया है। GS Khush, MS Swaminathan, RS Paroda, SK Basal. किसने जो है गुणवत्तापूर्ण प्रोटीन मक्का जो है विकसित किया था? बताइए आंसर। क्वालिटी प्रोटीन मेज किसने डेवलप किया था? 34 का आंसर कीजिए, 34वें का आंसर कीजिए। DF Jones 1920, यहां पर SK वसल सही आंसर हो जाता है। SK बसल ने गुणवत्तापूर्ण प्रोटीन जो है क्वालिटी प्रोटीन मेज का डेवलपमेंट किया था। किसने? SK Vasal, option D. Vivek Verma A नहीं आंसर होगा, डी होगा। RP Singh सही लिख रहे हैं, राजकुमार शर्मा डी लिख रहे हैं, doctor Amit Tiwari D, open Vessel, Reshu Devi आपका SK वसल होगा, ओपन वसल नहीं होगा, SK Vasal. High quality protein maize, high quality protein maize नहीं, आपका जो है गुणवत्तापूर्ण, ठीक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35 दिया हुआ है, 35वां प्रश्न है भाई। SSG 58-8 ज्वार की एक बहुकट, बहुकट यानी मल्टीकट वेराइटी चारे वाली किस्म है। ज्वार की सूखा एवं लवणता सहनशील किस्म कौन सी है? CSH1, CSH9, PHB10 या M35-1। बताइए आंसर क्या होगा यहाँ पर? A, B, C या फिर D। जो आपकी SSG 58-8 है ये बहुकट या मल्टीकट, मतलब बार बार इसे चारे के लिए काट सकते हैं। यहाँ पर हमें बताना है सूखा एवं लवणता सहनशील किस्म कौन सी है। तो भैया वो कौन सी आपकी CSH9, option B आप लोग सही आंसर कर रहे हैं। आशीष जी ने B लिख दिया है, आपका बिल्कुल सही है। CSH9 जो है आपकी कैसी है? सूखा व लवणता सहनशील है। अगला क्वेश्चन, बाजरे में सिंचाई की सबसे महत्वपूर्ण अवस्था हेडिंग अवस्था है। बाजरे में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? 30%, 76%, 67 या 87%। बाजरा में जो आपका PH10 कौन कह रहा है? PHV10, PHV10 नहीं है भैया, RP Singh future teacher, CSH 9 है। CSH 9 जो है लवणता व सूखा सहनशील है, ठीक है। यहाँ पर जो बताइए, बाजरे में सिंचाई की सबसे महत्वपूर्ण अवस्था हेडिंग अवस्था है। बाजरे में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? कितने प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है आपका बाजरा में? शिवानी जी बी लिख रही हैं 76, बताइए सही आंसर। 6, कोई 87 लिख रहा है। 87 क्यों लिख रहे हो भाई, इतना ज़्यादा नहीं होता कार्बोहाइड्रेट। रूपा जी लिख रही हैं 67, बिल्कुल सही। 67% आपका जो है कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है किसके अंदर? आपका जो है बाजरे के अंदर। कितना? 67, 67% क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है। सी आपका आंसर सही आंसर होगा, ठीक है। सी आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की बात करते हैं। 37 या 37वां प्रश्न लिखा हुआ है, बाजरे में बाजरे के लिए पानी की आवश्यकता सबसे कम होती है। बाजरे के लिए पानी की आवश्यकता क्या है? 250 से 500 mm, 500 से 1000 mm, 300 से 800 mm, 500 से 700 mm। बाजरे की पानी की आवश्यकता, water requirement of pearl millet क्या होगी भाई? बाजरे की पानी की आवश्यकता क्या होगी? बताइए आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या फिर डी। ए, बी, सी या फिर डी, क्या होगा सही आंसर यहाँ पर? 37 का ए लिख रहे हैं, बिल्कुल सही। 250 से 500 mm। बाजरे की पानी की आवश्यकता कितनी है? 250 से 500 mm जो है पानी चाहिए होता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर आपका 38 है, 38वां प्रश्न लिखा हुआ है, बाजरे में फास्फोरस का प्रतिशत सर्वाधिक होता है जो अनाज के रूप में संग्रहित होता है। Phytic acid, phytate, phytin, prussic acid, prussic acid. बताइए आंसर। बाजरा में फास्फोरस का प्रतिशत सर्वाधिक होता है जो अनाज के रूप में संग्रहित होता है। फाइटिक एसिड, फाइटेट, फाइटिन या ब्रूसिड एसिड। बताइए आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या फिर डी। क्या पाया जाता है फास्फोरस के रूप में बाजरा के अंदर? तो भैया क्या होता है आपका? Phytic acid. क्या होता है बच्चों? Phytic acid. अगला क्वेश्चन, ज्वार की फसल को रेगिस्तान का ऊंट कहा जाता है। अनाजों में सर्वाधिक सूखा सहने वाली फसल कौन सी है? गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा। अनाजों में सर्वाधिक सूखा सहन करने वाली फसल कौन सी है?
38 ए ए ए, 38 का ए फाइटिक एसिड सही है। सर्वाधिक सूखा सहन करने वाली अनाजों में फसल कौन सी है? तो भैया वो है आपकी बाजरा। ज्वार कैमल क्रॉप है, सूखा सह सकती है, लेकिन सर्वाधिक की बात करें तो आपका बाजरा जो है सर्वाधिक सूखा सहने वाली फसल है बाजरा। ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर होगा, सी नहीं होगा। जो 39 का सी कर रहे हैं, सी नहीं होगा, ज्वार नहीं होगा। सर्वाधिक यदि अनाजों में बात करें सर्वाधिक सूखा सहने वाली की, तो भैया वो बाजरा है, डी है, है ना। ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 40 दिया हुआ है, बाजरे की फसल उष्णकटिबंधीय जलवायु के लिए उपयुक्त फसल है। बाजरा को बाजरा भी कहा जाता है, पर्ल मिलेट भी कहा जाता है, जो है ब्लूरस बाजरा, कैट टेल मिलेट, गरीब आदमी का खाना, उपरोक्त सभी। बाजरा को किस और नाम से भी जाना जाता है? ब्लूरस बाजरा कहा जाता है, कैट टेल मिलेट, या फिर कहें आपका गरीब आदमी का खाना है, उपरोक्त सभी। बाजरा को किस और नाम से भी जाना जाता है? बाजरे को बाजरा मतलब मिलेट्स में बाजरे को किस रूप में जाना जाता है? थर्ड 40 का आंसर कीजिए, क्वेश्चन नंबर 40। 40 का डी सभी आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सही। आपका जो बाजरा होता है बच्चों, ब्लूरस बाजरा, कैटल मिलेट, गरीब आदमी का खाना, उपरोक्त सभी, मतलब सभी इसके नाम से इसे जाना जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, अनाजों में सबसे अधिक मात्रा में खनिज पदार्थ किस फसल में पाए जाते हैं? गेहूं, बाजरा, मक्का, ज्वार। सर्वाधिक खनिज किसमें होता है? सर मेरे दिमाग भी आज बाजरा हो जाएगा शायद। क्यों आप कंफ्यूज हो रहे हैं क्या शिवानी जी? कंफ्यूज मत होइए, बताइए सर्वाधिक सबसे अधिक मात्रा में खनिज पदार्थ किस फसल में पाए जाते हैं? ए, बी, सी या फिर डी? भैया बाजरा में पाए जाते हैं। आप कहोगे सर बाजरा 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 है ना, बाजरा में सर्वाधिक खनिज तत्व पाए जाते हैं। ऑप्शन भी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है, है ना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42 है, 42वां प्रश्न है। 42वां प्रश्न लिखा हुआ है, बाजरे में दूसरी और तीसरी गांठों से निकलने वाली जड़ें पौधे को सहारा प्रदान करती हैं, इस जड़ को कहा जाता है प्रॉप जड़, सेमिनल जड़, क्लोनल जड़ या मूसला जड़। बताइए आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या फिर डी। बाजरे में दूसरी और तीसरी गांठों से निकलने वाली जड़ें पौधे को सहारा प्रदान करती हैं, इस जड़ को कहा जाता है प्रॉप जड़, सेमिनल जड़, क्लोनल जड़ या फिर कहें मूसला जड़। क्या कहा जाता है? ए, बी, सी या फिर डी। सही आंसर क्या होगा?
बी सेमिनल, यहाँ पर प्रॉप जड़ सही आंसर हो जाता है। ऑप्शन ए प्रॉप जड़ें सही आंसर हो जाता है। ठीक, तो आपके जो बाजरा में कौन सी जड़ें पाई जाती हैं जो सहारा देती हैं? प्रॉप जड़। अगला क्वेश्चन, नी की ऊंचाई के चरण में ज्वार में मौजूद रासायनिक सामग्री है। नी अवस्था मतलब फ्लावरिंग अवस्था, जब हमारी फ्लावरिंग अवस्था आती है उस समय कौन सा रसायन जो है सामग्री मौजूद होती है ज्वार में? SCN, dhurrin, prussic acid, उपरोक्त सभी। आंसर कीजिए। हाँ, जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि सब इंतजार कर सकते हैं लेकिन कृषि नहीं, है ना। तो जो आपकी नी अवस्था होती है किसके अंदर? आपकी ज्वार की अवस्था में, जब ज्वार में उसमें क्या पाया जाता है आपका? उपरोक्त सभी, प्रूसिक एसिड भी पाया जाता है, ध्यूरिन और SCN, तीनों चीजें पाई जाती हैं। किस अवस्था में? नी अवस्था में। ठीक, नी अवस्था में। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 44 है। 44वां प्रश्न देखिए लिखा हुआ है, पेनिसेटम परप्यूरियम और पेनिसेटम ग्लिकम के बीच प्रथम अंतर्विशिष्ट संकरण है CSH1, CSH9, M35 1, Pusa Napier 1। बताइए आंसर। सेमिनल रूट्स नहीं होती हैं, प्रॉप रूट्स होती हैं जो सहारा देती हैं। ठीक है, बता दीजिए बच्चों, पेनिसेटम परप्यूरियम और पेनिसेटम ग्लिकम का जो क्रॉस होता है वो क्या होता है? बताइए। पूसा नेपियर 1 जो आपका सॉरी जो आपका पेनिसेटम परप्यूरियम और पेनिसेटम ग्लूकम है, किसका क्रॉस है? सॉरी, एक जो क्रॉस है वो क्या डेवलप करता है? पूसा नेपियर 1 जो घास है उसे बनता है, या फिर कहें जो अंतर्विशिष्ट लक्षण प्रदत्त करता है वो कौन है? Pusa Napier 1। Option D यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन, ज्वार निम्नलिखित में से किस पोषक तत्व का सूचक पौधा है? Iron, copper, nitrogen, phosphorus. ज्वार किस तत्व का सूचक पौधा है? किस तत्व के लक्षण या फिर कहें कमी के लक्षण दिखाता है या सूचक पौधा है? तो वो है भैया आपका आयरन का। ज्वार निम्नलिखित में से किस पोषक तत्व का सूचक पौधा है? तो वो ज्वार आयरन का है। किसका है बच्चों? आयरन का। ऑप्शन ए आयरन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 46 है, ज्वार के बीज का परीक्षण वजन 25 से 30 ग्राम है। बाजरा में नर बांझपन के लिए जिम्मेदार जीन कौन सा है, या फिर कहें मेल स्टेरिलिटी जीन जो है वह कौन सा है बाजरा के अंदर? टिप 23A, combine काफिर 60, PHB 10, CSH9। बांझपन के लिए जिम्मेदार जीन कौन सा है, किसमें? बाजरा के अंदर। भैया वो है आपका टिप्ट 23A gene. आपका जो बाजरा है उसके अंदर कौन सा जीन पाया जाता है? टिप्ट 23A gene, ठीक, उसका प्रयोग किया जाता है नर बांध लाइनों में या फिर कहें आपकी मेल स्टेराइल लाइन में। ऑप्शन ए यहाँ पर सही आंसर हो जाता है, है ना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47 है कि भारत में गेहूं का क्षेत्रफल एवं उत्पादन में दूसरा स्थान है। गेहूं की उत्पत्ति हुई है दक्षिण अमेरिका से, मध्य एशिया, तुर्की, आपका दक्षिण पूर्व एशिया या यूरोप। आपका जो गेहूं का उत्पत्ति स्थान वह क्या है, बताइए आंसर। गेहूं का उत्पत्ति स्थान पूछा गया है 47, क्वेश्चन नंबर 47, A B C या फिर डी। हाँ शिवम जी लाइक शेयर करो। देखो हम नहीं कहते तो बच्चे कह रहे हैं कि लाइक शेयर कर दो। हाँ बिल्कुल कर दो बच्चों, आप लोगों का सपोर्ट चाहिए हमें, बस आप लोग सपोर्ट करेंगे ना बहुत कुछ आपके लिए ला दूंगा, ठीक है। आपका AGTA qualify करवा के ही जाऊंगा, ठीक है। तो आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए vision agree academy को, ठीक है। तो सभी लोग बी आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सही। मध्य एशिया या तुर्की जो है उत्पत्ति स्थान है किसका बच्चों? गेहूं का। किसका है? गेहूं का। अगला क्वेश्चन 48 का जो है विवरण में, सॉरी यहां पर जो है थोड़ा सा गलत हो गया है, यहां पर जो होना चाहिए था वो होना चाहिए था आपका, सॉरी वृद्धि में, यहाँ पर विवरण नहीं होगा, सॉरी वृद्धि के समय, सॉरी वृद्धि में तापमान की आवश्यकता गेहूं की, सॉरी यहाँ पर गेहूं की वृद्धि के समय, वृद्धि व विकास में तापमान की आवश्यकता। ये क्वेश्चन थोड़ा सा रॉन्ग हो गया है आपका। जो है STA class होती है, STA class थोड़ा सा नहीं ले पा रहे हैं। हाँ सर AG में सिलेक्शन हो जाए तब मिलने आएंगे ललितपुर। हाँ बिल्कुल आप लोग आइएगा, है ना, मिठाई तो खिलानी पड़ेगी ना आप लोगों को सर के लिए, AGTA में सिलेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन ये है, गेहूं की वृद्धि व विकास में जो है तापमान की आवश्यकता है 20 से 25 डिग्री सेल्सियस, 20 से 23 डिग्री सी, 23 से 25 और 16 से 20। गेहूं के विकास के लिए तापमान टेम्परेचर कितना चाहिए होता है?
आंसर कीजिए। 48, 48 का ए, 20 से 25, बिल्कुल सही। आपका जो ए कहें कि आपका जो गेहूं है उसके वृद्धि व विकास के लिए 20 से 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर की हमें आवश्यकता होती है, 20 to 25, option A जो है सही आंसर हो जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन, फ्लेरिस माइनर का परीक्षण वजन 2 ग्राम होता है, गेहूं के दाने का परीक्षण वजन कितना होता है? 45 ग्राम, 40 ग्राम, 30 ग्राम, 25 ग्राम, कितना होता है? हम भी आएंगे आजमगढ़ से गुरुजी, बिल्कुल आइएगा रविकांत चौहान जी, बिल्कुल आइए। कानपुर वाले बच्चों सुन लो, हम जो है संडे को आ रहे हैं कानपुर, जो भी मिलना चाहे कांटेक्ट कर सकते हैं हमसे, कानपुर आ रहे हैं हम संडे को, ठीक है। अच्छा आरपी सिंह आप झांसी से हैं, बिल्कुल आप आइए मिलने, बिल्कुल से, ठीक है। 40 ग्राम आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सही, 40 ग्राम सही आंसर हो जाता है यहाँ पर, 40 ग्राम सही आंसर हो जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50 है, 50वां प्रश्न है, सूजी और सिमैया तैयार करने के लिए किस प्रकार के गेहूं का उपयोग किया जाता है? सूजी व सिमैया तैयार करने के लिए जो है आपका किस प्रकार के गेहूं का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन पढ़ लीजिए अच्छे से। सूजी और सिमैया तैयार करने के लिए किस प्रकार के गेहूं का उपयोग किया जाता है, बताइए आंसर। आपका जो है Triticum aestivum, Triticum dicoccum, Triticum durum, Triticum sphaerococcum. सूजी व सिमैया को तैयार करने के लिए किस गेहूं का प्रयोग किया जाता है? टिटिकम एस्टिवम का, टिटिकम डाइकोकम का, टिटिकम ड्यूरम का, टिटिकम स्फेरोकोकम का, बताइए आंसर। इमर लिख रहे हैं, हाँ भैया सही है, टिटिकम ड्यूरम, ड्यूरम भीट है ना, इमर या फिर कहे टिटिकम ड्यूरम। टिटिकम ड्यूरम जो है आपका सिमैया व सूजी बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है आपका, ठीक। ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है, ठीक, टिटिकम ड्यूरम सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गेहूं की एक भी जीन बौनी किस्म नहीं है? लरमा रोजो 64, सुजाता, कल्याण सोना, गिरजा, या फिर कहें एक जीन बौनी किस्म कौन सी नहीं है गेहूं की? तो भैया वो है आपकी कल्याण सोना। कौन सी भैया? कल्याण सोना एक जीन बौनी किस्म नहीं है। बाकी आपकी लरमा रोजो 64, सुजाता और गिरजा एक जीन बौनी किस्म है। आगे चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 52 की ओर। 52वां प्रश्न लिया हुआ है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी फसल हेक्साप्लॉयड है और आउट क्रॉसिंग का उपयोग करके विकसित की गई है? आलू, आम, जौ, गेहूं। कौन सी जो है हेक्साप्लॉयड है और जो है आउट क्रॉसिंग का उपयोग करके विकसित की गई है? 51 सी। 52 का आंसर कर दीजिए 52। कल्याण सोना बिल्कुल सही है, 51 सी। 52 का जो सही आंसर हो जाता है वो गेहूं है। गेहूं कैसी होती है नेचर में? हेक्साप्लॉयड होती है। कैसी होती है? हेक्साप्लॉयड होती है और इसे आउट क्रॉसिंग का उपयोग करके विकसित किया गया है। यहाँ पर गेहूं सही आंसर हो जाता है, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस फसल में सीआरआई महत्वपूर्ण सिंचाई चरण है? आलू, आम, जौ, गेहूं। तो भैया ये भी आपका गेहूं के अंदर है। गेहूं में सीआरआई क्राउन रूट इनिशिएशन, या फिर कहें जब पहली जड़ें, या फिर कहें पहले तो देखो आपकी जो एक है कि सेमिनल जड़ें होती है वो बाद में खत्म हो जाती है, फिर आपकी बनती क्राउन रूट इनिशिएशन, या फिर कहें आपकी जो ऊपरी या फिर कहें शीर्ष जड़ें होती है उनका विकास होता है। वो किसके अंदर होता है? गेहूं में होता है। 20 से 25 दिन बाद, 20 से 25 दिन के अंतराल पर आती है सीआरआई अवस्था, किसके अंदर? गेहूं के लिए, और सबसे महत्वपूर्ण सिंचाई की अवस्था है। ठीक, तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54 है। 54वां प्रश्न दिया हुआ है, गेहूं का न्यूनतम अंकुरण प्रतिशत कितना होता है? 90%, 85%, 70% या 65%। गेहूं का न्यूनतम अंकुरण प्रतिशत कितना होता है? Minimum germination percent. Rahul Singhania ने बी आंसर कर दिया है, बिल्कुल सही आंसर है। 85% जो है गेहूं में क्या होता है आपका न्यूनतम अंकुरण या मिनिमम जर्मिनेशन परसेंटेज होता है। कितना? 85%, 85%। अगला क्वेश्चन, ग्लूटेन गेहूं में मौजूद प्रोटीन का एक प्रकार है। गेहूं में प्रतिशत मात्रा में प्रोटीन मौजूद होता है 6 से 7%, 10%, 11.5%, 15%। कितने प्रतिशत जो है आपका जो है प्रोटीन होता है गेहूं के अंदर? 85% सही आंसर है उसका। ठीक है, देखो 237 व्यू हो गए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। इस वीडियो पर आपके 1K view आना चाहिए, 1000 व्यू आना चाहिए। 238 लोग जो है देख चुके हैं वीडियो को। ठीक, 10%, कोई लोग 11.5 लिख रहे हैं। देखो 10 से 12 होता है ना तो 11.5 सही होगा यहाँ पर, क्योंकि बीच में है, 10 से 12 है तो यहाँ पर शिवम रैकवार, हम गुरुजी हम ललितपुर से हैं, कोचिंग कहाँ पर है? कोचिंग हमारी जो है वर्णी चौराहा, वर्णी चौराहा डैम रोड रिसाला मंदिर के पास। ठीक है, कॉल कर लेना, वर्णी चौराहे पर आकर हम आपको एड्रेस बता देंगे, है ना। डैम रोड वर्णी चौराहा रिसाला मंदिर के पास हमारी जो है कोचिंग है। ठीक, इटावे वाले भैया कह रहे हैं सी, बिल्कुल सही है।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 56 है, 56 है। वर्ष 1970 में ट्रिपल जीन बोनी किस्में जारी की गई, निम्नलिखित में से कौन गेहूं की ट्रिपल जीन बोनी किस्म है? हीरा, मोती, लाल बादशाह, उपरोक्त सभी। ट्रिपल जीन बोनी किस्में कौन सी है गेहूं की? हीरा, मोती, लाल बादशाह, उपरोक्त सभी। ट्रिपल जीन बोनी किस्म, तो यहाँ पर भैया ट्रिपल जीन बोनी किस्म कौन सी है? उपरोक्त सभी है। हीरा भी है, मोती भी है, लाल बादशाह भी है, ये कैसी है? ट्रिपल जीन बोनी किस्म है। अगला क्वेश्चन, किस प्रकार के धान की कटाई अप्रैल मई माह में की जाती है? बोरो, ओस, अमन, इनमें से कोई नहीं। अभी बताए थे, है ना, बताए थे ना कि कौन सा धान आप अप्रैल मई में काटा जाता है, कौन सा बताओ? 57 का आंसर कर दो, लाल बादशाह। किस प्रकार के धान की कटाई अप्रैल मई में एक माह में की जाती है? तो भैया बोरो की। बोरो हम जो है नवंबर दिसंबर में तो बोते हैं, अप्रैल मार्च में कटाई करते हैं, सॉरी अप्रैल मई में इसकी कटाई करते हैं। किसकी? आपकी बोरो धान की, है ना। बोरो धान की कटाई की जाती है अप्रैल मई में। ए ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर हो जाता है, बोरो। सिंह राहुल जी लिख रहे हैं, रविकांत चौहान, JLS news, प्रभात जो है लिख रहे हैं ए बोरो, ठीक है, सही आंसर है। इंद्रेश राज लखीमपुर खीरी, बोरो सही है, ठीक, बिल्कुल सही है ना, ऑप्शन ए बोरो सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58, 58वां प्रश्न है, विश्व में चावल की फर्स्ट किस्म जिसमें विटामिन ए होता है, सॉरी यहाँ पर फर्स्ट होगी, FIRST, first या फिर पहली किस्म जिसमें विटामिन ए होता है, जया MTU 1010 T309 IR 8। विश्व में चावल की पहली किस्म जिसमें विटामिन ए होता है, फर्स्ट किस्म, फर्स्ट होगा यहाँ पर, सॉरी बच्चों फर्स्ट होगा यहाँ पर, थोड़ा सा लैंग्वेज या फिर टाइपिंग मिस्टेक हो गई उसमें, है ना। बताइए पहली किस्म जिसमें विटामिन ए था या विटामिन ए था वो थी आपकी T309। T309 जो है पहली किस्म थी आपकी किसकी? धान की या चावल की जिसमें विटामिन ए था, ठीक, ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक। जया नहीं होगा, जया नहीं होगा बच्चों, यहाँ पर टी आपकी जो है 309, तो का सी सही है यहाँ पर, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, चावल में नाइट्रोजन को किस रूप में लेता है? अमोनिकल रूप में, नाइट्रेट, ऊपर के दोनों, इनमें से कोई नहीं। चावल जो है नाइट्रोजन को किस रूप में लेता है?
चावल नाइट्रोजन को किस रूप में लेता है? बताइए आंसर। अमोनिया के रूप में, अमोनिकल रूप में लेता है, है ना। आपके देखो जो आपका चावल हुआ, जूट हुआ, आलू हुआ, ये जो नाइट्रोजन को कंज्यूम करते हैं या लेते हैं वो आपके किसके अमोनिकल फॉर्म में लेते हैं, ठीक है। और बाकी जो सारी की सारी फसलें हैं वो नाइट्रेट फॉर्म में जो है नाइट्रोजन को अब्जॉर्ब करते हैं। किसके फॉर्म में बच्चों? नाइट्रेट के फॉर्म में। और जो आपका चावल या धान है वो अमोनिया या अमोनिकल के फॉर्म में जो है अब्जॉर्ब करता है। यहाँ पर ऑप्शन ए सही आंसर हो जाता है, अमोनिकल राइट। सभी इंद्रेश राज, डॉक्टर अमित तिवारी, रेसू देवी ए और प्रवेश कुमार सी कर रहे हैं। सी नहीं होगा भैया। हाँ, रिड्यूस जोन में अमोनिया डाला जाता है। रिड्यूस देखो, एक देखो ऊपरी परत जो होती है वो ऑक्सीडाइज जोन होती है, उसकी निचली परत में हम जो है अमोनिकल फर्टिलाइजर का प्रयोग करते हैं रिड्यूस जोन में, ठीक। प्रश्न नंबर 60, 60वां प्रश्न दिया हुआ है, उफरा रोग किस फसल में मुख्यतः लगता है? जौ, गेहूं, धान, मक्का। उफरा रोग नेमेटोड के कारण होता है, डिटिलेंचस एंगस्टस इसका कारक है, डिटिलेंचस एंगस्टस। और ये किस में लगता है? तो भैया धान में लगता है। किस में लगता है? धान में लगने वाला रोग है उफरा, ठीक। उफरा रोग धान में लगता है, ठीक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 है, SRI system for rice intensification विधि में, पद्धति में धान की बीज दर कितनी है? SRI विधि से अगर ये आप धान की बुआई कर रहे हो तो बीज दर कितनी रखनी पड़ेगी? 11 से 12 किलोग्राम पर हेक्टेयर, 1 से 2 kg per hectare, 9 से 10 किलोग्राम पर हेक्टेयर, 5 से 6 किलोग्राम पर हेक्टेयर, कितनी हमें रखनी पड़ेगी? SRI पद्धति में यदि धान की बुआई कर रहे हैं तो कितनी बीज दर हमें रखनी पड़ेगी? बताइए आंसर। तो यहाँ पे हमें 5 से 6 किलोग्राम SRI विधि से हमें जो धान की बीज दर चाहिए होती है वो कितनी चाहिए होती है? 5 से 6 किलोग्राम। ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है, ऑप्शन डी सही आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर 62 दिया और 62 है, जैसिड कीट धान के किस रोग के प्रसार में सहायक है? भूरा धब्बा, ब्लास्ट, जीवाणु अंगमारी या टुंगरो। जो आपका जैसिड रोग होता है या फिर सॉरी जैसिड कीट होता है या पेस्ट होता है, वो किस रोग का वाहक या वेक्टर का काम करता है? बताइए आंसर। किस रोग का वाहक है जैसिड, किस रोग का वाहक है? तो भैया वो है आपका टुंगरो, टंगर वायरस या टुंगरो डिजीज का जो है वाहक है। कौन आपका जो है आपका जैसिड। अगला क्वेश्चन, डेपोक विधि में प्रति हेक्टेयर बीज दर रखते हैं 11 से 12 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 1 से 2 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 9 से 10 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 75 से 90 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। बताइए आंसर, ए, बी, सी या फिर डी। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, इस आंसर ये थोड़ा सा टफ भी है और जो है कंफ्यूजिंग भी है। बताइए आंसर क्या होगा। इसका आंसर हम सभी से जानेंगे। जो 63वां क्वेश्चन है इसका आंसर आप बताइए, डेपोक विधि में प्रति हेक्टेयर हमें जो है कितनी बीज दर चाहिए होती है?
बी आंसर कर रहे हैं, बी बी बी, 1 से 2 किलोग्राम, सभी का बी आ रहा है। देखो कुछ डी कर रहे हैं, देखो पीयूष कुमार यादव जो है, पीयूष कुमार यादव डी कर रहे हैं, 1.5 से 3 किलोग्राम, 1.5 से 3। देखो सभी, हमें पता था आप यही आंसर करोगे, है ना, हमें पता था आप यही आंसर करोगे। ये आंसर नहीं है प्रति हेक्टेयर। देखो आपके धान की बीज दर जो होती है 1.5 से 3 किलोग्राम प्रति मीटर स्क्वायर में आपने पढ़ी हुई है, पढ़ी है कि नहीं, पढ़ी है कि नहीं बताओ बच्चों। 1.5 से 3 केजी प्रति मीटर स्क्वायर, यही पढ़ा है ना। यहां पर हेक्टेयर पूछ रहा है, हेक्टेयर में कितने मीटर स्क्वायर होते हैं? एक हेक्टेयर में 10,000 मीटर स्क्वायर होता है। एक हेक्टेयर में कितना मीटर स्क्वायर होता है आपका? 10,000 मीटर, सॉरी 10,000 मीटर स्क्वायर होता है, वर्ग मीटर होता है। 10,000, एक हेक्टेयर कितने मीटर स्क्वायर के बराबर होता है? 10,000, है ना, होता है कि नहीं? और आपकी धान की नर्सरी डेपोक विधि से यदि नर्सरी लगा रहे हो तो 800 से 900 मीटर, 800 से 900 वर्ग मीटर जो है नर्सरी क्षेत्र की आवश्यकता होती है, 800 से 900 क्षेत्र। तो यहाँ पर देखो एक वर्ग मीटर में अगर 1.5 से 3 ले रहे हो, 2 ले लो अगर कि मान के चलें, तो आपका जो है गुणा कर दो आप, है ना, तो कितना केजी लगेगा बताओ? 75 से 90 केजी, ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी 75 से 90 केजी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, है ना। नर्सरी एरिया में हमें जो बीज चाहिए होता है वो कितना चाहिए होता है आपका? 75 से 90 किलोग्राम, ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा, ऑप्शन डी। कभी कभी देखो क्वेश्चन को टफ बनाना हो ना तो ऐसे ही करता है, ठीक है। यहाँ पर आपका 63 का ए नहीं होगा, डी होगा, 75 से 90 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज दर चाहिए होती है, ठीक। हाँ, 12 से 14 दिन में तैयार हो जाता है डेपॉक से, ठीक है। डी सही है यहाँ पर, हेक्टेयर देखना चाहिए था, वर्ग मीटर में दिया होता है 75 से 90, ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है, इसलिए तो हमने इसका आंसर आप लोगों से पूछा। अगला क्वेश्चन है, ब्राउन मैन्योरिंग किस फसल से संबंधित है? ब्राउन मैन्योरिंग किस फसल से संबंधित है? ब्राउन मैन्योरिंग किस फसल से संबंधित है? ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए दिया हुआ है, ब्राउन मैन्योरिंग किस से संबंधित है? जौ, गेहूं, धान, मक्का। ब्राउन मैन्योरिंग का संबंध किस फसल से है? ब्राउन मैन्योरिंग का संबंध किस फसल से है? बताइए आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या फिर डी। क्या होगा आंसर यहाँ पर? ब्राउन मैन्योरिंग का संबंध किस फसल से है? ब्राउन मैन्योरिंग का संबंध किस फसल से है?
पैडी धान, बिल्कुल सही, धान सभी लोग आंसर कर रहे हैं जो कि बिल्कुल सही है, ठीक है, धान यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। एक मिनट का टाइम दीजिए मुझे, थोड़ा सा लैपटॉप लगाना पड़ेगा मुझे, ठीक है, क्योंकि आपका जो पीसी है बंद होने वाला है, लैपटॉप से मुझे काम चलाना पड़ेगा अभी। बताइए आंसर क्या होगा, ए, बी, सी या फिर डी। ब्राउन मैन्योरिंग किससे संबंधित है आपका? धान से। यहाँ पर सही आंसर आपका क्या हो जाता है? धान हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चों? धान हो जाता है। ऑप्शन सी धान यहाँ पर सही आंसर हो जाता है, ऑप्शन सी धान, ठीक, यहाँ पर ऑप्शन सी धान, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, लास्ट क्वेश्चन है आज का, ठीक, किसका? AGRICULTURE का। बौनेपन के जीन और प्रोटीन के उच्च प्रतिशत वाले किस गेहूं की भारतीय किस्म में सुधार किया है? सोनालिका, लारमा सुरक्षित, या फिर कहें कल्याण लारमा रोजो, या कल्याण या सरवती सोनारा। किसमें जो है प्रोटीन, बौनेपन के जीन और प्रोटीन के उच्च प्रतिशत वाले गेहूं में सुधार किया गया है? बताइए आंसर क्या होगा, ए, बी, सी या फिर डी। सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? जल्दी से आंसर कीजिए, ए, बी, सी या फिर डी। डी आंसर आ रहा है आपका, जो कि बिल्कुल सही है, सरवती सनोरा। ऑप्शन डी यहां पर सही आंसर होता है, सरवती सनोरा। आगे चलते हैं, यहाँ पर 65 क्वेश्चन आपके AGRICULTURE के समाप्त हो जाते हैं, ठीक। आगे चलते हैं कंप्यूटर के प्रश्नों पर, भाग 2। अब हम पढ़ेंगे कंप्यूटर के 65 क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 66 लिखा हुआ है आपका, दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस कौन से हैं? मॉनिटर और प्रिंटर, विंडोज 2000 और विंडोज NT, keyboard और माउस, स्टोरेज डिस्क या फ्लॉपी डिस्क। यहाँ पर जो है इनपुट डिवाइस पूछा गया, सॉरी आउटपुट डिवाइस कौन से हैं? तो भैया देखो मॉनिटर और प्रिंटर आउटपुट देते हैं ना, मॉनिटर और प्रिंटर कैसे हैं? आउटपुट डिवाइस है। 66A monitor printer. Sir तो डरा देते, हमने कहाँ डराया राहुल जी, मॉनिटर प्रिंटर। अगला क्वेश्चन, ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज में एक्सेस करने के लिए यूज की जाने वाली माउस तकनीक है ड्रैगिंग, शिफ्ट क्लिकिंग, ड्रॉपिंग या राइट क्लिकिंग। ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज में एक्सेस करने के लिए यूज की जाने वाली है राइट क्लिकिंग। क्या है आपका? Right click. Right click करते हो तो उसकी प्रॉपर्टी हमें मिल जाती है। एक्सेस करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? राइट क्लिकिंग करनी पड़े। ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 68 है, डॉट मैट्रिक्स किस उपकरण की किस्म है? Scanner, mouse, printer and keyboard. Dot matrix किसकी किस्म है? बताइए आंसर, ए, बी, सी या फिर डी। डॉट मैट्रिक्स किस उपकरण की किस्म है? तो भैया ये आपका प्रिंटर में यूज होता है। डॉट मैट्रिक्स का प्रयोग किस में होता है आपका? प्रिंटर। ठीक, ये प्रिंटर से संबंधित है। डॉट मैट्रिक्स किससे संबंधित है? प्रिंटर से। ठीक, अगला क्वेश्चन, टैब कुंजी की का उपयोग किस लिए होता है? कर्सर को स्क्रीन पर चलाने के लिए, पैराग्राफ इंडेंट करने के लिए, कर्सर को स्क्रीन पर नीचे ले जाने के लिए, केवल ए और बी दोनों। जो आपका टैब मेन्यू होता है उसका प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो देखो टैब का प्रयोग जो होता है आपका पैराग्राफ इंडेंट करने के लिए, ऑप्शन बी पैराग्राफ इंडेंट करने के लिए किया जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 70, 70वां प्रश्न है, और सर्वाधिक सामान्य इनपुट डिवाइस है microphone, printer, scanner, monitor, digital camera, speaker, keyboard, mouse. तो भैया हमें पता है कीबोर्ड माउस कैसे हमारे इनपुट डिवाइस हैं। कीबोर्ड माउस कैसे हैं बच्चों? इनपुट डिवाइस हैं। ठीक, इनपुट डिवाइस। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की समस्त सूचनाएं या आउटपुट देखने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? Monitor, CPU, keyboard, printer. किसका प्रयोग जो है आपका कंप्यूटर की समस्त सूचनाएं व आउटपुट देखने के लिए किया जाता है? तो भैया मॉनिटर का करते हैं ना, ऑप्शन ए मॉनिटर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्रश्न नंबर 72 है, 70 है, निम्नांकित में से कौन एक प्रकार का माउस है? मैकेनिकल या जनरल, फुल डुप्लेक्स, ऑप्टिकल या मैकेनिकल ऑटोमेटिक। निम्न में से कौन सा एक माउस है? तो भैया ऑप्टिकल और मैकेनिकल दो प्रकार के माउस होते हैं, एक ऑप्टिकल होता है, एक मैकेनिकल। यहाँ पर ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है, कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या कितनी होती है? फंक्शन की जो एफ लिखा होता है, 14, 15, 12 या 13। तो भैया 12 फंक्शन की होती हैं कीबोर्ड के अंदर। कीबोर्ड के अंदर कितनी फंक्शन की होती है? 12 फंक्शन की होती है कीबोर्ड के अंदर। ठीक, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
प्रश्न नंबर 74 है, मैं प्रिंटर हेड और कागज का संपर्क होता है non impact printer, impact printer में, ए और बी दोनों में, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाता है आपका जो है इम्पैक्ट प्रिंटर में। इम्पैक्ट प्रिंटर में प्रिंटिंग हेड और कागज का संपर्क होता है। इम्पैक्ट प्रिंटर में क्या होता है? प्रिंटिंग हेड होता है और आपका क्या होता है, नॉर्मल सा आपका जो है कागज होता है। ठीक, किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट होता है? Laser printer, plotter, dot matrix printer या लाइन प्रिंटर, सॉरी आपका जो है लाइन प्रिंटर। तो आपका जो प्लॉटर होता है उसमें एक स्ट्रोक में केवल एक अक्षर प्रिंट होता है। किसमें? आपका प्लॉटर में। ठीक, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 76 है, 76वां, इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? Joystick, magnetic disc, magnetic tape या मॉनिटर। तो भैया मॉनिटर आपका आउटपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस नहीं है। तो सही आंसर यहाँ पर मॉनिटर हो जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस TCP या IP layer में शक्तिशाली internet protocol, IP address resolution protocol, ARP और इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल शामिल हैं? ट्रांसपोर्ट लेयर, इंटरनेट लेयर और आपका जो है ऑप्शन सी है फिजिकल लेयर और data link layer. Option C है फिजिकल लेयर और ऑप्शन डी है यहाँ पर आपका जो है, ऑप्शन डी है data link layer, data link layer, link layer. तो भैया बात करें यहाँ सही आंसर की, तो उसे हम क्या कहते हैं आपका इंटरनेट लेयर। क्या कहा जाता है? इंटरनेट लेयर। क्या होता है? ऑप्शन बी यहाँ पर इंटरनेट लेयर सही आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 78, 78वां प्रश्न दिया हुआ है। देखिए, कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में मदद करता है ब्राउजर, नेटफिट, विंडोज 95 या केबल। कौन जो है कंप्यूटर को जो है इंटरनेट से जोड़ने में मदद करता है? तो ब्राउजर। ब्राउजर जो है इंटरनेट से, कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में मदद करता है। कौन भैया? ब्राउजर। अगला क्वेश्चन, HTTP का उपयोग करते हैं वर्कबुक में, सर्वर, वर्कशीट या वेब पेज में। तो जो भैया HTTP, जैसे हम कोई भी वेबसाइट लिखते हैं तो HTTP आ जाता है, तो वेब पेज में प्रयोग करते हैं। किसमें करते हैं बच्चों? वेब पेज में। ठीक, अगला क्वेश्चन, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई? भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई? 15 अगस्त 1995, 9 अगस्त 1995, 7 अगस्त 1996, 8 अगस्त 1994। तो भैया जो इंटरनेट की शुरुआत हुई थी भारत में, तो वो हुई थी 15 अगस्त 1995 में। कब हुई थी भारत में इंटरनेट की शुरुआत? 15 अगस्त 1995 में। ठीक, 15 अगस्त 1995 में। ठीक, आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ आपके कंप्यूटर के जो क्वेश्चन है समाप्त हो जाते हैं। आगे है आपके उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के कुछ क्वेश्चन। देखिए, पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सम्मिलित नहीं है? देवा बाराबंकी, आला महोबा, कर्मा मथुरा, कजरी मिर्जापुर। कौन सा जो है सम्मिलित नहीं है? तो भैया यहाँ पर सुरमित जो नहीं है कर्मा मथुरा, कर्मा मथुरा का लोकगीत नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 82 है, सैयद सलार मेला कहाँ लगता है? सैयद सालार मेला कहाँ लगता है? बहराइच में, मनकापुर में, बाराबंकी या खलीलाबाद में। कहाँ पर लो है लगता है आपका सैयद सलार मेला? तो भैया ये बहराइच में लगता है। कहाँ में लगता है बच्चों? बहराइच के अंदर लगता है सैयद सलार मेला। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित छोक नृत्यों में से कौन उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र का लोक नृत्य नहीं है? रबाला नृत्य, डांडिया नृत्य और एक है आपका बड़ैया नृत्य या फिर कहें राई नृत्य। कौन सा जो है बुंदेलखंड का नृत्य नहीं है? तो भैया वो है आपका डांडिया। डांडिया जो है गुजरात से है, बुंदेलखंड से नहीं है, है ना। गुजरात का लोक नृत्य है, बुंदेलखंड का नहीं है। अगला क्वेश्चन, लठमार होली मनाई जाती है वृंदावन में, बरसाना में, मथुरा में, गोकुल में। लठमार होली कहाँ पर मनाई जाती है? तो भैया लठमार होली कहाँ पर मनाई जाती है? बरसाना में मनाई जाती है। कहाँ पर मनाई जाती है बच्चों? बरसाना में। लठमार होली बरसाना में मनाई जाती है। ठीक, थोड़ा जल्दी जल्दी कराने का एक कारण है, थोड़ा सा भूख भी लगाई है और आप लोग भी कहते हो कि सर जल्दी करा दिया करो, है ना। तो लठमार होली कहाँ मनाई जाती है? बरसाना में मनाई जाती है। कहाँ पर मनाई जाती है बच्चों? बरसाना में मनाई जाती है। ठीक, आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 85 है, अधोलिखित में से एक भोजपुरी क्षेत्र नहीं है। देवरिया, मिर्जापुर, इलाहाबाद, बलिया। भोजपुरी क्षेत्र कौन सा नहीं है यहाँ पर? तो भैया इलाहाबाद। आपका देवरिया, मिर्जापुर और बलिया ये जो है बिहार से या फिर भोजपुर क्षेत्र से लगे हुए हैं। आपका इलाहाबाद जो है भोजपुरी क्षेत्र में नहीं आता है। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर जो हो जाता है इलाहाबाद हो जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 86 है, अधोलिखित में से कौन बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है? अवधी, ब्रज, भोजपुरी, बघेली। कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है? तो भैया बघेली, बघेली भाषा उत्तर प्रदेश की नहीं है। बाकी आपका जो भोजपुरी जो है थोड़ा सा आपका जो पूर्वी उत्तर प्रदेश है वहां पर बोली जाती है। ठीक है, और ब्रज भाषा बोली जाती है, अवधी बोली जाती है। बघेली यहाँ पे उत्तर प्रदेश की जो है भाषा नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 87 है, 87वां प्रश्न दिया हुआ है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी शैली, ठीक, कौन सी नृत्य शैली कृष्ण और राधा के प्रेम को दर्शाती है? तो यहाँ पर देखिए कौन सी निम्नलिखित में कौन सी नृत्य शैली जो है कृष्ण और राधा के प्रेम को दर्शाती है? तो ऑप्शन ए है आपका कर्मा, कर्मा, ऑप्शन बी है दादरा, ऑप्शन सी है आपका रासलीला, ठीक है, ऑप्शन डी दिया हुआ है आपका जो है कथक, कथक, ऑप्शन डी है कथक। तो भैया बताइए राधा कृष्ण के प्रेम को कौन सी जो है नृत्य शैली दर्शाती है? तो भैया वो दर्शाती है आपकी रासलीला। रासलीला जो है राधा कृष्ण के प्रेम को दर्शाती है। कौन सी शैली, नृत्य शैली आपकी जो है रासलीला। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 88 है, 88वां प्रश्न है, दिवाली के दौरान बुंदेलखंड के अहीर समुदाय द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? दिवाली के दौरान बुंदेलखंड के अहीर समुदाय द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? छैपेली, पाई डंडा, भगौरिया, नटवाड़ी। तो भैया पाई डंडा नृत्य किया जाता है। कौन सा नृत्य किया जाता है? पाई डंडा। ऑप्शन बी पाई डंडा सही आंसर हो जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान पर नंद भवन मंदिर उत्तर प्रदेश में स्थित है? नंदगांव, सहारनपुर, मिर्जापुर, बस्ती। तो सभी को पता है नंद बोना ऑप्शन ही गुरुजी के बच्चे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर नंद भवन मंदिर उत्तर प्रदेश में है? तो भैया वो कहाँ पर है? नंदगांव में है। कहाँ पर है बच्चों? नंदगांव के अंदर जो है आपका नंद भवन मंदिर स्थित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90 है, 90वां प्रश्न है, झांसी के पास देवगढ़ का मंदिर और इलाहाबाद के पास गढ़वास का मंदिर में बनी मूर्ति निम्नलिखित में से निम्न कला के महत्वपूर्ण अवशेष हैं। गुप्त कला, राष्ट्रकूट कला, पल्लव कला, मौर्य कला। आपका जो देवगढ़ मंदिर है वो तो हमारे ललितपुर में ही है, नंदगांव। तो भैया बताओ कि झांसी के पास जो देवगढ़ का मंदिर है किसने बनवाया था? गुप्त कला का प्रतीक है इलाहाबाद के पास गढ़वास मंदिर और आपका झांसी के पास का देवगढ़ मंदिर, किसने? गुप्त कला। ठीक, अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य किया जाता है? दुमहल, बिहू, चरकुला, फुगड़ी। तो भैया चरकुला नृत्य किया जाता है कहाँ पे? ब्रज क्षेत्र में। ब्रज क्षेत्र में जो किया जाने वाला नृत्य कौन सा है आपका? चरकुला है। कौन सा है बच्चों? चरकुला है। ठीक, अगला क्वेश्चन 92, प्रश्न नंबर 92 दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य उत्तर प्रदेश से संबंधित नहीं है? मयूर, रासलीला, कठपुतली, चरकुला। कौन सा नृत्य जो है उत्तर प्रदेश का नहीं है? तो भैया जैसे कठपुतली है, कठपुतली कहाँ का है आपका? राजस्थान से है। कठपुतली कहाँ से बच्चों? राजस्थान का लोक नृत्य है। ठीक, आगे चलते हैं, मथुरा कला शैली काल के दौरान अपने शीर्ष पर थी, मौर्य, कुषाण, मुगल या सल्तनत। तो भैया कुषाण काल में मथुरा कला शैली अपने शीर्ष पर थी। किस काल में बच्चों? कुषाण काल में। कुषाण के काल में, कुषाण काल में जो है मथुरा जो कला शैली है या फिर कहें मथुरा कला शैली अपने चरम सीमा पर थी, किसमें? कुषाण काल में। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य कौन से हैं? बिहू, घूमर, गरबा, चरकुला, कर्मा, पांडव, रो नाच, भांगड़ा या रौफ, लावणी, कथक, कथकली। तो भैया आपका जो है उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य हैं आपके चरकुला, कर्मा, पांडव। चरकुला, कर्मा, पांडव जो है उत्तर प्रदेश के प्रमुख क्या है? नृत्य हैं, लोक नृत्य हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 95 है, 95वां प्रश्न है, सारा नृत्य पाई डंडा कहाँ से संबंधित है? आगरा, झांसी, लखनऊ, जौनपुर। आपका जो सारा नृत्य है, सारा नृत्य पाई डंडा कहाँ से है? तो भैया ये बुंदेलखंड से है, झांसी से है। सारा नृत्य पाई डंडा नृत्य कहाँ से है? बुंदेलखंड, झांसी से है। ठीक, अगला क्वेश्चन, कौन से शास्त्रीय नृत्य रूप का उत्तर प्रदेश में उद्भव हुआ है? कुचिपुड़ी, घूमर, कथक, भरतनाट्यम। किस नृत्य का जो है भारत में, सॉरी यहाँ पर लिखा हुआ है क्वेश्चन कि कौन से शास्त्रीय नृत्य रूप का उत्तर प्रदेश में उद्भव हुआ है? कौन से शास्त्रीय नृत्य का उत्तर प्रदेश में उद्भव हुआ है? तो भैया वो हुआ है कथक का उद्भव। कथक का उद्भव कहाँ पर हुआ है? उत्तर प्रदेश में हुआ है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है? रासलीला, ख्याल, मयूर, उत्तर उपरोक्त सभी। तो भैया यहाँ पर जो है उपरोक्त सभी जो उत्तर प्रदेश के लोक, रासलीला भी है, ख्याल भी है, मयूर भी है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर उपरोक्त सभी सही आंसर हो जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 98 है, 98वां प्रश्न है, मथुरा कला शैली काल के दौरान अपने शीर्ष पर थी। ये दोबारा से रिपीट हो गया तो कुषाण काल में है ना, सॉरी ये दोबारा से क्वेश्चन रिपीट हो गया। कुषाण काल में मथुरा कला शैली जो है अपने जो है चरम सीमा पर या शीर्ष पर थी। अगला क्वेश्चन, भारत में कथक नृत्य के प्रतिपादक थे सोनल मानसिंह, मल्लिका साराभाई, पंडित बिरजू महाराज, उदय शंकर। कथक नृत्य के जो प्रतिपादक या किसने दिया कथक, तो भैया वो दिया था आपका पंडित बिरजू महाराज ने। पंडित बिरजू महाराज भारत में कथक नृत्य के एक प्रतिपादक थे। कौन भैया? बिरजू महाराज। और लास्ट क्वेश्चन है, फर्रुखाबाद में गंगा नदी के किनारे मुगल घाट का निर्माण बादशाह ने करवाया था, अकबर, औरंगजेब, शाहजहां या जहांगीर। किस मुगल बादशाह ने जो है मुगल घाट, फर्रुखाबाद में गंगा नदी के किनारे मुगल घाट का निर्माण कराया था? तो भैया औरंगजेब ने करवाया था। किसने करवाया था बच्चों? औरंगजेब ने। इसी के साथ आपके 100 क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होते हैं। ठीक, इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। और नेक्स्ट सेशन में जाने से पहले आपको एक चीज़ हम बताए दे रहे हैं, वो है आपका क्या जो है इंडिपेंडेंस डे ऑफर। आपका जो है स्वतंत्रता दिवस का जो आपका आज का ऑफर है, जो आपका 20 तारीख तक चलेगा, सॉरी 21 तारीख तक चलेगा, वो है आप 15% ऑफ है, उसमें आपको क्या कोड लगाना है, VAA15 लगाना है, VAA15 code लगाना है, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। ऑलरेडी 50% डिस्काउंट चल रहा है, 15% एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए आपको VAA15 लगाना है, जो कि 15 अगस्त के उपलक्ष्य में बनाया गया कूपन कोड है। एक कूपन कोड आप लगाएंगे, ठीक है, तो आपको बढ़िया से अच्छा सा डिस्काउंट मिल जाएगा। सर ऑफलाइन एड्रेस बता दीजिए। ऑफलाइन एड्रेस नोट कीजिए, हमारा ऑफलाइन एड्रेस है नियर रिसाला मंदिर, रिसाला मंदिर के पास, रिसाला मंदिर के पास बर्नी चौराहा, डैम रोड, ललितपुर, उत्तर प्रदेश। ठीक, रिसाला मंदिर के पास, डैम रोड, बर्नी चौराहा, ललितपुर। ठीक, ये हमारा एड्रेस है हमारे ऑफलाइन कोचिंग का। और डायरेक्टली आप संपर्क कर सकते हैं 7880497104, इस नंबर पर आप कभी भी हमसे संपर्क कर सकते हैं आप सभी। ठीक, कितने का है, क्या कितने का है भैया कोर्स, आपके जो है नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा एप्लीकेशन व वेबसाइट का, वहां पर आपको जाना है। ठीक है, वहां पर आपको सारे courses, test series, set paper सब कुछ आपको PDF में उपलब्ध है। ठीक, और कुछ आपकी फ्री टेस्ट सीरीज है, फ्री टेस्ट पेपर है, उसको भी लगा सकते हैं आप। आपको नीचे जाना है और vision agri academy पर रजिस्टर करना है। ठीक है, तो जो ऑफलाइन ज्वाइन करना चाहते हैं, कितने रुपए का है भैया, उसको आप जो है वहीं पर जाके देखिए ऐप पर। ठीक है, आप इस नंबर पर जो ऑफलाइन ज्वाइन करना चाहते हैं इस नंबर पर जो है जो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, या डायरेक्टली जो कोर्स लेना चाहते हैं वो भी इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, कल की क्लास में डे 5 या फिर कहें पांचवा ब्रह्मास्त्र लेकर। ठीक, AGTA का कोर्स है आपका, लाइव क्लासेस हैं। गुड नाइट बच्चों, गुड नाइट, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय श्री राम।